Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो हम जब भी लेक्चर चालू करेंगे हम इसी लाइन के साथ चालू करेंगे। अब आप लोग बोलोगे, जितने भी पुणे वाले बैठे हैं वो बोलते हैं सर हम तो मॉर्निंग में बैठे हैं, हमको तो मॉर्निंग बोलना चाहिए, गुड आफ्टरनून क्यों, गुड इवनिंग क्यों? क्योंकि हो सकता है ना आपके बहुत सारे फ्रेंड है वो इवनिंग में देख रहे हो, आफ्टरनून में देख रहे हो। जिस दिन आप भी छुट्टी मारोगे या जिस दिन आपको ऐसे नींद नहीं खुलेगी तो हो सकता है आप भी आफ्टरनून इवनिंग में देखो। सो गाइज हम चालू करने वाले हैं आज से एक पेपर जिसका नाम है, आपका कौन सा पेपर हम पढ़ने वाले हैं? क्या डायरेक्ट टैक्सेशन या टैक्सेशन पहले? तो आपका पेपर नंबर कौन सा है? पेपर नंबर आपका थ्री है। तो पेपर नंबर थ्री है जिसका नाम है टैक्सेशन। एंड गाइस आपको पता है ये पेपर कितने मार्क्स का है? और मैं बता दूं आपको कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक है, कुछ भी नहीं लिखना है। जब मैं बोलूं आपको लिखने का तब आपको लिखना है, जब तक मैं ना बोलूं आपको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन कल से आप बहुत ही अच्छा एक प्यारा सा नोटबुक लेके आओगे आपके चेहरे जैसा करके, ठीक है। मिनिमम 400 पेज का चाहिए तो 400 पेज का एक नोटबुक लेके आओगे। बट आपको लगता है 400 पेज का एक साथ हम नहीं लाना चाहते, हम 200-200 पेज के दो नोटबुक लाना चाहते हैं, तो कोई बात नहीं, अभी आप 200 पेज वाला लेके आना। तो कल से आपके पास में एक नया नोटबुक होना चाहिए, बहुत अच्छा वाला नोटबुक होना चाहिए। एंड दो तीन कलर की पेन लेके आना, एक तो ब्लैक कलर की, एक ब्लू कलर की, रेड कलर की भी ले आना। ग्रीन कलर की लाओ तो ठीक है, नहीं लाओ तो ठीक है। तो आपके पास थ्री कलर की पेन होनी चाहिए। One is the blue colour, दूसरा कौन सा बोला? ब्लैक कलर, और तीसरा रेड कलर। ये तीन कलर की आप पेन है वो लेके आओगे। हम लिखेंगे मोस्टली ब्लैक कलर की पेन से। आपको पता है एग्जाम में कौन से कलर से लिखना पड़ता है? फाउंडेशन दिया है ना, सो फाउंडेशन में ब्लैक कलर की पेन से लिखना होता है, तो आप लिखोगे ब्लैक कलर की पेन से ही। कहीं कहीं पे मैं आपको रेड कलर की पेन से लिखवाऊंगा, कहीं कहीं पे आपको जो है वो ब्लू कलर की पेन भी हम यूज करेंगे। तो ये आपको पेन लेके आना है। चलिए अपन बात करते हैं टैक्सेशन का पेपर। और ये आपका टैक्सेशन का जो पेपर है ना, ये हंड्रेड मार्क्स का होता है। एंड अगर मैं सीए इंटरमीडिएट की बात करूं तो अगर आप इस पेपर में पास हो गए ना, तो ऐसा माना जाता है कि फर्स्ट ग्रुप में पास हो गए, बिकॉज आपने जो एडवांस अकाउंट पढ़ोगे उसमें आपका कुछ ना कुछ फाउंडेशन से बेस आ रहा है। फाउंडेशन में आपने अकाउंट्स पढ़ा हुआ है, इलेवन ट्वेल्थ में आपने अकाउंट पढ़ा हुआ है, तो अकाउंट ऐसा पेपर है जिसमें कहीं ना कहीं पे आपके पास थोड़ा बहुत बेस आ रहा है।
आपके पास लॉ का भी थोड़ा बहुत बेस है क्योंकि आपने लॉ पढ़ रखा है, हो सकता है वो डिफरेंट लॉ हो, बट आपने लॉ पढ़ रखा है। लेकिन आपने क्या अभी तक टैक्सेशन पढ़ा है क्या? नहीं। पहली बार आप टैक्सेशन पढ़ने वाले हैं, तो ये पेपर जो है, लोग बोलते हैं, इंटरमीडिएट के बच्चे भी बोलते होंगे आपको, आपके सीनियर से सुना होगा कि पेपर बहुत वास्ट है, क्योंकि आप देखोगे एक DT है अलग से, आईडीटी अपने आप में बहुत बड़ा है, मतलब DT ज्यादा बड़ा है एज कंपेयर टू आईडीटी, तो ये अपने आप में बहुत बड़ा पेपर है, बड़ा वास्ट पेपर है। तो एक चीज इसमें ध्यान रखना कि ये पेपर में पास होने के लिए, एग्जेम्पशन लाने के लिए आपको चाहिए डिसिप्लिन, और डिसिप्लिन के साथ में कंसिस्टेंटली आपको पढ़ना पड़ेगा। आप बहुत बार ऐसे सुनते होंगे उस बच्चे की रैंक आ गई, उसने फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर लिया, क्या उसके पास कुछ ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है? मेरे हिसाब से उसके पास दो चीजें एक्स्ट्रा होती है, एक तो वो डिसिप्लिन और एक कंसिस्टेंसी। डिसिप्लिन किसको बोलते हैं? जैसे अभी आप इंटरमीडिएट चालू कर रहे हो तो आप बहुत डिसिप्लिन हो, आपने कल से ये सोच रखा होगा कि अपन क्लास एक दिन भी बंक नहीं करेंगे, ये आपने सोचा होगा, आपके मन में ऐसा सोचा होगा फाउंडेशन में हुआ जो हुआ, भले एक अटेम्प्ट लग गया बट इंटरमीडिएट फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करेंगे, ये आपने सोचा है ना। तो वो जब आपने सोचा है तो उसी पे वर्क करना, डिसिप्लिन से वर्क करना एंड कंसिस्टेंटली वर्क करना, ये बड़ा जरूरी होता है। डिसिप्लिन देखना है ना तो कभी ऐसे ट्राई करोगे, चलो आज मैं पूरे दिन मोबाइल नहीं देखूंगा, आज पूरे दिन मैं सिर्फ आधा घंटा ही मोबाइल देखूंगा, ये सब चीजें हैं वो आपको करते रहने का, जिससे आप अपने आप पे कंट्रोल रख पाओ। मैंने देखा है दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जो फर्स्ट अटेम्प्ट क्लियर करते हैं या रैंक लाते हैं, उनमें यही एक अलग चीज होती है कि उनको उन पे कंट्रोल होता है। मैं जब भी इंटरव्यूज वगैरह लेते हैं हम रैंकर का एंड ऑल, तो पता चलता है कि उसमें क्या अलग है। एक चीज अलग है, उसको पता है कि दिन में अगर आधे घंटे से ज्यादा मोबाइल नहीं देखना तो नहीं देखना है। लेकिन एक जो अपन होते हैं, मेरे जैसे लोग, जो मैं रैंकर नहीं था भाई कोई, ठीक है, तो अपने जैसे लोग होते हैं वो क्या करते हैं, देखे जा रहे हैं मोबाइल, एक पे एक रील चले जा रही है Instagram पे। और Instagram का एल्गो ऐसे काम करता है कि आप एक जैसी अगर तीन रील देख लो ना तो चौथी रील आपको वैसी ही मिलेगी। और चले जा रहे हैं, टाइम पास किए जा रहे हैं, लोगों से चैट कर रहे हैं, Telegram पे लड़कियों के डाउट सॉल्व कर रहे हैं। आपने देखा होगा ऐसा, आपने देखा होगा किसी लड़के ने बेचारे ने Telegram पे डाउट पूछा, उसका कोई रिप्लाई नहीं करता। लेकिन अगर कोई सुंदर सी लड़की है जिसका डीपी लड़की का है सुंदर सा, अगर उसने डाउट पूछा तो पांच लोग तो वहीं रिप्लाई करते हैं और कम से कम चार पांच लोग वापस पर्सनल मैसेज में और करते हैं कि शायद आपका डाउट मिस ना हो जाए। इसके लिए मैं बताऊं, इंटरमीडिएट में ये सब नहीं करना है। ये टाइम पास, आप यहां से जब इंटरमीडिएट में आए होंगे, बहुत सारे लोग पुणे में पहली बार आए, कितने लोग पुणे के बाहर से आए हैं यहाँ पे? भाई साहब 90% लोग तो बाहर से आए हैं।
आपने ये सोचा होगा कि पुणे जाके मजे करेंगे, ये करेंगे, वो वो बिल्कुल नहीं करना है। यहां पे ऐसा नहीं कि घूमते फिरो कहीं पे एफसी रोड पे वगैरह मिलो बाद में करके, ठीक है, क्या कोई कन्या के साथ घूम रहा है कहीं पे, कहां मिली थी, बोला क्लास में ही मिली थी, ये सब नहीं करना है, ठीक है। अगर ये किया ना तो पीछे रह जाओगे, ये सब नहीं करना है। अपने को सीए फाइनल जब इंटरमीडिएट क्लियर हो जाएगा ना, जब आप आर्टिकलशिप में जाओगे वहां सब कर लेना, ठीक है। वहां पे दो साल का पीरियड रहेगा, दो साल की आर्टिकलशिप रहेगी, वहां तुमने ये घूमना फिरना कर भी लिया तो चलेगा, बट इंटरमीडिएट में प्लीज आप मत करना। चलिए ये सब्जेक्ट की बात करते हैं। ये सब्जेक्ट आपका टैक्सेशन पेपर है जो कि हंड्रेड मार्क का पेपर है, और हंड्रेड मार्क में आपको पता है टैक्सेशन के पेपर में दो पार्ट होते हैं, पता है ऐसा? क्या, क्या कहां पता चला तुमको, ये बताओ पहले तो मुझे। हाँ अच्छा, इंस्टीट्यूट की बुक आई तुम्हारे पास? अभी तो बुक कहां से आ जाएगी तुम्हारे पास? लेकिन सर हमको पता तो था, जब हम एडमिशन लेने गए ना तो हमको बताया गया था कि इसमें इसका फीस इतना है, इसका फीस इतना है, और अगर तीनों पेपर हमारे पास ले लेते हो तो फीस इतना है, ठीक है। तो आपको इसलिए पता होगा कि टैक्सेशन में दो पार्ट होते हैं। एक जो तुम्हारा पार्ट होता है उसको बोला जाता है DT. क्या बोला जाता है? DT. और DT आपके एग्जाम में पचास मार्क का आता है। एंड गाइस दूसरा पेपर तुम्हारा होता है जिसको आप आईडीटी बोल सकते हो या जीएसटी बोल सकते हो, और आईडीटी और जीएसटी है वो आपके 50 मार्क का आता है। तो 50-50 मार्क का ब्रेकअप है। 50 मार्क का आपका DIRECT TAX रहेगा जिसको आप DT बोल सकते हो, या जो आपके एग्जाम के लिए है उसको आप इनकम टैक्स भी बोल सकते हो। क्या जो इनकम टैक्स है वो इनकम टैक्स आपका 50 मार्क्स का रहेगा एंड उसके बाद में जीएसटी आपका 50 मार्क्स का रहेगा। मैं आपको कौन सा वाला पार्ट सिखाने वाला हूं, पूरा 100 मार्क या सिर्फ ये 50 मार्क? ये वाला 50 मार्क्स, ठीक है। तो जो जो लोग हैं बच्चे, आपको मैं ये 50 मार्क्स वाला जो इनकम टैक्स है वो मैं आपको सिखाने वाला हूं। ये 50 मार्क्स का DIRECT TAX है, इनकम टैक्स है, वो मैं आपको सिखाने वाला हूं। एंड गाइस एक बात बताऊं, ये 50 मार्क्स जो आपके रहेंगे, मुझे बताइए ये पूरा डिस्क्रिप्टिव रहेगा या इसमें एमसीक्यू भी आएगा? एमसीक्यू भी आएगा ना? और एमसीक्यू कितने मार्क्स का आएगा? हाँ, 15 मार्क्स का आपको क्या मिलेगा इसमें? एमसीक्यू। एंड 35 मार्क्स का आपको क्या मिलेगा? डिस्क्रिप्टिव। डिस्क्रिप्टिव मतलब जिसमें आपको क्वेश्चन आंसर लिखना पड़ता है। एमसीक्यू मतलब अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ वाला, ठीक है, दैट इज कॉल्ड एमसीक्यू। एक बात बताऊं, लोग बोलते हैं ज्यादा मार्क्स स्कोर करना इजी किसमें होता है, एमसीक्यू में या डिस्क्रिप्टिव में? हाँ, इजी किसमें ज्यादा? डिस्क्रिप्टिव। क्यों ऐसा?
कि कुछ भी लिख लो ऐसे, कि कुछ भी, अगर मान लो कोई वर्ड समझ, जैसे कॉलेज, कॉलेज के एग्जाम अगर किसी ने दिए होंगे तो उन दिए कॉलेज के एग्जाम, पता है ना कैसा लिखा, कुछ, कुछ मतलब नहीं, कुछ उसमें सिर्फ यह दिखना चाहिए कि इस वर्ड का मतलब क्या है। मान लो कहीं पे आ जाए रिवर्स मॉर्गेज, ठीक है, तो देखेंगे अब रिवर्स मॉर्गेज समझ तो आ नहीं रहा है वर्ड का मतलब क्या है, देखेंगे रिवर्स का मतलब क्या होता है। तो रिवर्स मतलब if car is going up, going this side, if we say stop and reverse it, it is a reverse. Now mortgage का मतलब, जो मॉर्गेज का मतलब आता है वो कर लो। मतलब जैसा जो, जो मन में आए वो लिखते हैं, वो लिखना पड़ता है कॉलेज में, क्योंकि वहां पे बुक होती है, उसका वेट होता है, ठीक है, कि 200 ग्राम है ज्यादा मार्क्स, 300 हुए और ज्यादा मार्क्स। बट सीए में ऐसा नहीं होता। सीए के एग्जाम में मैं आपको बताऊं, यहां पे मार्क्स लाने के लिए आपको ढंग से लिखना पड़ेगा, अच्छा लिखना पड़ेगा तो मार्क्स मिलेंगे। राइट आंसर। सर एक बात बताइए, ज्यादा मार्क्स इजी किसमें है स्कोर करना? ऑब्वियसली डिस्क्रिप्टिव में। एमसीक्यू में आप स्कोर तभी कर पाते हैं जब आपके फंडास क्लियर है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना तो आप एमसीक्यू में स्कोर नहीं कर सकते। कॉन्सेप्ट आधा अधूरा है तो आप डिस्क्रिप्टिव में कर सकते हो, क्योंकि 5 मार्क का क्वेश्चन है, कुछ ना कुछ लिख के आओगे, 3-4 मार्क्स तो मिलेगा। एमसीक्यू में ऐसा नहीं होता, वहां पे तो 4 में से एक आंसर है और अगर वो आंसर आपने सही लिखा तो ही आपको मार्क मिलेगा, अदरवाइज आपको मार्क नहीं मिलेगा। तो गाइस आपका जो एमसीक्यू वाला जो पार्ट है ये आपको अच्छे से होगा अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तब। बट डोंट वरी, तुम इनकम टैक्स पढ़ रहे हो, मैं आपको हर चीज पढ़ाऊंगा जिसमें आप एमसीक्यू में भी अच्छे से स्कोर कर सकते हो एंड डिस्क्रिप्टिव में ही भी अच्छे से स्कोर कर सकते हो। मेरी क्लास का बस एक दो रूल है। पहला रूल तो यह है, आपको हमेशा अटेंड करनी है क्लास, कोई बहाना नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा कि मामा के लड़के की शादी है या उसके घर में वो हो गया या उसका कुत्ता मर गया, आप मेरे को उससे कोई मतलब नहीं है। आप क्लास बंक करोगे, मैं बताऊं आप बहुत कुछ बंक कर दोगे, ये ध्यान रखना। एंड दूसरी चीज, एक तो रेगुलर रहना है और दूसरी चीज, अगर मैंने आपको कुछ होमवर्क दिया, मैं आपको कोई ज्यादा होमवर्क नहीं दूंगा कि घर पे जाके 2 घंटे पढ़ना है, 3 घंटे पढ़ना है, ऐसा आज तक नहीं दूंगा करके, ठीक है। लास्ट डे तक आपको मैं होमवर्क दूंगा, वो ज्यादा से ज्यादा आपको घर पे जाके 30 मिनट्स देना है या 1 आवर देना है, उससे ज्यादा मैं होमवर्क ही नहीं दूंगा आपको। एंड गाइस अगर 3 सब्जेक्ट आपके मान लो चल रहे हैं, एडवांस अकाउंट चल रहा है, लॉ चल रहा है, टैक्स चल रहा है, घर पे जाके आप 3 घंटे तो पढ़ ही लोगे ना। तो सिर्फ मैं तो आपको DT का जो होमवर्क दूंगा वो 30 मिनट्स या 1 आवर से ज्यादा का कभी भी होमवर्क नहीं दूंगा, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना ले। अब एक बात समझना, मैं बात कर रहा हूं ये 50 मार्क वाले पेपर की, कि 50 मार्क में से कितने मार्क्स को इंसान ला सकता है, टैक्सेशन की बात करें तो।
आपको क्या लगता है 50 में से 50 कोई ला सकता है क्या टैक्सेशन पेपर में? देखो अकाउंट्स में आते हैं, अकाउंट्स है, कॉस्टिंग है, उसमें आपने देखा होगा 100 में से 100 लोगों ने ला लिए, बट क्या टैक्सेशन, क्योंकि taxation paper is the theory paper, इसमें थियरी प्रैक्टिकल दोनों हैं। ये पेपर जैसे आप अकाउंट देखते हो तो अकाउंट कौन सा पेपर है, थियरी पेपर है या प्रैक्टिकल है? लॉ कौन सा पेपर है, टैक्स कौन सा पेपर है? टैक्स इज बोथ, जिसमें थियरी भी है और प्रैक्टिकल भी है, दोनों चीजें हैं। और मैं बताऊं इसमें मार्क्स आप ला सकते हो, it's all about your capability. हम लोगों का जो रोल रहेगा वो आपकी सक्सेस में मैं बताऊं 10% रहेगा, और आपका जो रोल रहेगा ना वो 90% रहेगा। आपके एफर्ट कितने, मेरे एफर्ट 10% आपकी सक्सेस में काम आएंगे, अल्टीमेटली आपके एफर्ट है जो 90% आपकी सक्सेस में काम आएंगे। मैं आपको इस बार का जो रिजल्ट आया मई 2024 का रिजल्ट आया, उसमें एक बच्चे ने 50 में से कितना स्कोर किया पता है आपको? 48.5। 50 में से 48.5 मतलब, और आईडीटी का भी अगर उसका मिला दे तो दोनों मिला के उसके 95 स्कोर हुए हैं 100 में से। तो आईडीटी में कितना स्कोर किया होगा? 40, 46.5, राइट? सही कैलकुलेशन है या गलत है? हाँ सही है। तो 46.5 उसका जीएसटी में है एंड गाइस DT में उसका 48.5 है। और सबसे पहले ये देखो एमसीक्यू, एमसीक्यू आप देखोगे दोनों ही सेट ए जो होता है, सेक्शन ए वो इनकम टैक्स का होता है एंड सेक्शन बी जो होता है वो तुम्हारे जीएसटी का होता है। उसने 30 में से 30 मार्क्स स्कोर किया है एमसीक्यू में। तो एमसीक्यू में जब 30 में से 30 स्कोर हो रहा है, मतलब वो बंदे का कॉन्सेप्ट किस लेवल का रहेगा आप समझ सकते हैं कि एमसीक्यू एक भी गलत नहीं है, 30 में से 30 मार्क्स है वो उसने स्कोर किया है। ये इंटरमीडिएट का पेपर है, टैक्सेशन का पेपर था, मई 2024 एग्जाम के लिए ये पेपर हुआ था और उस पेपर की 9th मई 2024 को ये पेपर हुआ था करके, ठीक है। तो ये ओएमआर शीट है और उसने ये DT वाला है जो इनकम टैक्स है उसका, और इनकम टैक्स में उसने 15 में से 15 मार्क है वो स्कोर किया है इसमें। और ये बात आती है तुम्हारे डिस्क्रिप्टिव की, तो डिस्क्रिप्टिव में टोटल 35 मार्क का डिस्क्रिप्टिव था एंड 35 में से उस बंदे ने 33.5 मार्क्स स्कोर किया है। सो 33.5 मार्क्स मतलब 1.5 मार्क ही कटा है। सोचो सिर्फ 1.5 मार्क है, वो 1.5 मार्क उस डिस्क्रिप्टिव में कटा है, मीन्स उस बंदे ने कितना अच्छे से लिखा होगा। अब आपको मैं बताऊं, बहुत सारे लोग हैं वो सिर्फ लाइनें बनाने में लग जाते हैं कि लाइनें अच्छी बननी चाहिए एकदम स्केल से। इसकी देखो कोई स्केल से लाइन नहीं बनी हुई। पहला क्वेश्चन है, सीधा चालू किया उसने, क्वेश्चन नंबर लिखा, आंसर 2 का ए लिख रहा है, कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, किसी बंदे की इनकम निकाल रहे हैं मिस्टर तिलक की। उसने फटाफट ऐसे हाथ से लाइनें खींच ली और ऐसे दो लाइनें खींच ली करके, ठीक है, कोई स्केल वगैरह कहीं यूज नहीं की।
कोई स्केल नहीं, कहीं कोई स्केल नहीं, एज इट इज ऐसे लाइनें बना दी, कोई ऐसा सुंदर बनाने की जरूरत नहीं है। आप लिख क्या रहे हो वो ज्यादा जरूरी है, वो लिख क्या रहे हो वो ज्यादा जरूरी है। और ऐसा करके इसने पेपर दिया and guys he score the 95 marks in the taxation, जो कि इंडिया का हाईएस्ट है। एंड ये बंदा ऑल इंडिया रैंक 2 है करके, ठीक है, इंडिया में ऑल इंडिया रैंक 2 यज्ञ करके जो बंदा है ये उसका बुक है। तो मैं बताऊं, देखो स्कोर करने में आप अच्छा बहुत कर सकते हो, 95 तक आप स्कोर कर सकते हो। मैं बताऊं हमारा टारगेट होना चाहिए 60-70 मार्क्स भी मिल जाए तो बहुत है, कोई दिक्कत नहीं अपने को, ठीक है। लेकिन हमेशा टारगेट रैंक का करने का, कुछ लोग ऐसे बार-बार मुझे बोलते हैं सर हम क्यों करें रैंक का टारगेट, हमको तो सिर्फ पास होना है। देखो टारगेट रैंक करने से होता क्या है मैं आपको बता दूं। अगर आपने टारगेट माउंट एवरेस्ट कर रखा है ना, टारगेट आपका वो है, मेहनत आप माउंट एवरेस्ट के लिए कर रहे हो, तो मैं बताऊं छोटे मोटे माउंटेन पे आप ऐसे भी चढ़ जाओगे। लेकिन जब आपने टारगेट ही छोटे मोटे माउंटेन का कर रखा है कि लोनावाला में चढ़ेंगे वगैरह, ठीक है, तो भैया कुछ नहीं हो सकता फिर। तो ऑलवेज टारगेट अच्छा सेट करो, प्रोसेस पे काम करो। एक चीज बताऊं, I am like a big fan of the Mahendra Singh Dhoni और सीएसके फैन बेसिकली। तो महेंद्र सिंह धोनी का एक कहना, एक लाइन होती है कि लोग क्या करते हैं ना, बहुत बार टारगेट सेट करते हैं और टारगेट के बारे में ही सोचते रहते हैं, जबकि वो प्रोसेस के बारे में नहीं सोचते। लेकिन मेरा मानना यह है, महेंद्र सिंह धोनी कहता है कि हमेशा फोकस टू द प्रोसेस। आप अगर प्रोसेस पे फोकस करोगे ना तो आपको अपना डिजायर रिजल्ट मिल जाएगा, जो रिजल्ट आपको चाहिए वो मिल जाएगा अगर आप फोकस जो है वो प्रोसेस पे करो। तो अगले जो आपके साथ में जो भी 6-7 महीने आप पढ़ाई करने वाले हो एग्जाम से पहले, ये सब तुम्हारी प्रोसेस है। और अगर आपने इन प्रोसेस पे अच्छे से ध्यान दे दिया ना, तो गाइस आपको जो रिजल्ट, जो आपका डिजायर रिजल्ट है ना, वो आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर प्रोसेस आपने खराब कर दी तो वो रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। सो आज से ध्यान रखना है ऑलवेज जो आप पढ़ रहे हो दिस इज द प्रोसेस, और इस प्रोसेस को अच्छा से स्ट्रॉन्ग करोगे ना तो आपको जो रिजल्ट चाहिए वो आपको मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं एंड सबसे पहले आज अपन बेसिक बातें करेंगे टैक्सेशन की। मुझे बताइए गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? Why taxes? सिंपल सा क्वेश्चन, गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? चलिए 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 बताइए, गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? ऐसे सर टैक्स क्यों लेती है गवर्नमेंट, क्या करने के लिए? चलिए बताइए। अपना गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस पे करने के लिए। गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना,
डिफरेंट पीयूसीज में इन्वेस्ट करना।
डिफरेंट पीएसयूज में इन्वेस्ट करना, डेवलपमेंट करना, कंट्री को चलाना। और कोई गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है?
रिच पीपल का इनकम पुअर को देना।
रिच पीपल का इनकम पुअर को देना, अंबानी से लेके हमको देंगे ऐसे, हम पुअर नहीं है। अच्छा, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, इसलिए गवर्नमेंट टैक्स लेती है, तो वेल्थ पे थोड़ी ले रही है टैक्स। अगर तू जो बोल रहा है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, तो, तो फिर अंबानी की वेल्थ काट के हमको देनी चाहिए। नो ना, only income. Suppose there is a wealth, on wealth whatever he earned, only on that portion he has to pay the tax. Suppose he has not earned anything, there is no need to pay the tax. Then how it is a wealth distribution? Okay, any other? Yes sir. Debt चुकाने के लिए लोन ले रखे हमारी गवर्नमेंट ने और हमसे टैक्स लेके वो डेट चुका लेते हैं, ठीक है। और कोई बोला करप्शन करने के लिए, एक बंदा बोल रहा है करप्शन करने के लिए ये लोग टैक्स लेते हैं। और कोई एक बच्चा बोल रहा है कि सर टैक्स इसलिए लेते हैं जिससे कि सीए इंटरमीडिएट और फाइनल के सिलेबस में सब्जेक्ट आ सके, नहीं तो सीए इजी हो जाएगा ना। क्या ये रीजन है कि सीए इंटरमीडिएट फाइनल में तुम्हारा सब्जेक्ट डालने के लिए गवर्नमेंट टैक्स लेती है? Is it right answer is, सब लोगों ने बहुत ही सही आंसर किया और इन्होंने बोला गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है, क्योंकि गवर्नमेंट को आपने एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है कि आपको इंडिया को डेवलप करना है और इंडिया को रन करना है। मींस इंडिया को डेवलप करना है, इंडिया को रन करना है, आगे लेके जाना है और उसके लिए पैसे की जरूरत पड़ती है। जैसे आपको पता है कि मैं आपको बता रहा हूं कि इंडिया को हमने गवर्नमेंट को एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है कि इंडिया को रन करना है, इंडिया को डेवलप करना है और इंडिया को रन करने के लिए, डेवलप करने के लिए दो चीजों की जरूरत पड़ती है। अगर आप कुछ भी बोलोगे किसी को कि चलो ये करना है, इंडिया को रन करना है, इंडिया को डेवलप करना है, आपने गवर्नमेंट बना दी, तो गवर्नमेंट को दो चीजों की जरूरत पड़ती है। एक तो गवर्नमेंट को चाहिए पावर, क्या चाहिए? पावर। और दूसरा गवर्नमेंट को क्या चाहिए? पैसा। क्या चाहिए? पैसा। पहला चाहिए पावर और दूसरा चाहिए पैसा। पावर एंड पैसा, पावर एंड पैसा। एक बात बताओ, हम इनकम टैक्स भरना ही पड़ेगा हमको। जैसे अगर आप इनकम कमाओगे तो आपको इनकम टैक्स भरना ही पड़ेगा। इनकम टैक्स नहीं भरोगे तो क्या होगा? मैंने मान लो दो करोड़ इनकम कमाई, ठीक है, कमाता नहीं बट मान लो कि दो करोड़ इनकम कमाई मैंने, ठीक है, घर छोड़ के मजदूरी करने पुणे आने पड़ रहा है, ठीक है, तो आप सोचो क्या इनकम होगी। तो एक बात बताओ कि मैंने इनकम कमाई एग्जाम्पल के लिए, मैं टैक्स नहीं भरता तो क्या होगा मेरे साथ में? मेरे को नोटिस आएगा, फिर मेरे को पकड़ के जेल में डाल देंगे, क्योंकि उनके पास ये सब करने का पावर है ना। मिस गवर्नमेंट टैक्स लेने का भी गवर्नमेंट के पास पावर है कि नहीं है? लेकिन पावर कहां दे रखा है कि गवर्नमेंट टैक्स ले सकती है, इनकम टैक्स ले सकती है, ये कहां दे रखा है?
क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा दे रखा है कि हमारी गवर्नमेंट इनकम कमाओगे उस पर टैक्स ले सकती है, एकदम ऐसे धाप सकती है आपसे पैसा, ऐसा वो लिखा हुआ है? मतलब पैसा लेगी ना, टैक्स लेगी क्या नहीं लेगी, ये लिखा हुआ है कि नहीं? ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट टैक्स ले सकती है आपसे, ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है ना। पावर गवर्नमेंट को कहां से मिला है, कहां से वो ऐसा आज निर्मला सीतारमण जी ऐसे भड़क के बोलती है तुमको ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे ऐसे करना पड़ेगा, इतना टैक्स पे करना पड़ेगा। तुमको पता है इस बार तो पार्लियामेंट में बहुत सारे ऐसे लफड़े वफड़े हुए, इस बार तो आपको भी अमेंडमेंट समझ में आ गए होंगे ना कि इस बार इंडेक्सेशन हटा दिया वगैरह, ऐसा कुछ बात हो रही थी। आपने सोचा होगा ये क्या होता है करके, ठीक है, बट तो भी मजा तो आ ही रहा होगा लोगों को। किसी ने बोला होगा निर्मला सीतारमण जी ने शेयर मार्केट पे टैक्स बढ़ा दिया, पहले के टेन परसेंट ही था और अब कितना हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। मेरा एक फ्रेंड है, बड़ा दुखी था, मेरे को बोलता है पता है निर्मला सीतारमण जी ने बहुत गलत किया है, इस बार टैक्स बढ़ा दिया है, पहले टेन परसेंट था अब ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट हो गया, ये वो। मैंने बोला तेरा पोर्टफोलियो है कितने का, तो देखा सिक्सटी थ्री थाउजेंड का, ठीक है, पोर्टफोलियो सिक्सटी थ्री थाउजेंड का है। मैंने कहा इस पोर्टफोलियो पे जितना तू प्रॉफिट कमाएगा और अगर वो लॉन्ग टर्म हुआ तो उस पे ऐसे भी एक लाख पच्चीस हजार तक तो टैक्स नहीं लगता। मतलब अगर शेयर मार्केट पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है तो उस पे एक लाख पच्चीस हजार तक तो ऐसे भी टैक्स नहीं लगता। तो मैंने बोला तू ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट भैया अपने इंडिया में तो कितना ज्ञान लोग देते हैं, इतना ज्ञान फैलते हैं। Social Media पे आपने देखा होगा ना, एक से एक इकोनॉमिक्स बैठा है करके, ठीक है, हर कोई बोल रहा है टैक्स ऐसे होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, और खुद टैक्स अपन भरते ही नहीं है करके, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले बात कर रहे हैं गवर्नमेंट को पावर चाहिए। बोलो क्या चाहिए? लेकिन पावर कहां से मिलेगी? पावर जैसा कि आपने बोला कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से मिलेगी। कहां से मिलेगी? Constitution of India. Constitution of India में गवर्नमेंट को पावर दे रखी है कि गवर्नमेंट चाहे तो टैक्सेस ले सकती है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कहां पावर दे रखी है कि गवर्नमेंट चाहे तो इनकम टैक्स ले सकती है, ये पावर कहां दे रखी है? आर्टिकल्स में। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। देखते अभी देखते हैं हाँ कौन से आर्टिकल में दे रखी है। तो अपन चलते हैं एक बार कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पे करके, ठीक है। Constitution of India and constitution of India पे अपन गए। चलो ये आ गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, और ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो कि इंग्लिश वाला वर्जन है, चलिए इसका पीडीएफ है, ये रहा पीडीएफ, भारत का संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया फर्स्ट मई 2024 को क्या है। और इसमें अगर आप देखते हो तो इसमें बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या होते हैं, आर्टिकल होते हैं। क्या होते हैं? आर्टिकल्स। आर्टिकल्स मतलब क्या हुआ कि आपकी जो नोटबुक होती है उसमें क्या होते हैं, टॉपिक होते हैं। जैसे कोई भी टेक्स्ट बुक आपने देखी होगी तो उसमें टॉपिक होंगे, टैक्स की टेक्स्ट बुक देखी तो उसमें टॉपिक होंगे, लॉ की टेक्स्ट बुक में आपके टॉपिक होंगे। तो वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में क्या है, आर्टिकल्स। बोलो क्या है?
अब अपन आर्टिकल्स पे जाते हैं और ये आर्टिकल्स जब अपन देखते हैं तो गाइस इसमें एक आर्टिकल होता है that is the article number 246 करके। देखते हैं आर्टिकल नंबर 246 क्या बोलता है, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर 246 ये रहा, पहले अपन यहां पे चलते हैं। आर्टिकल नंबर 246 कहां गया, ये आया, देखो आर्टिकल नंबर 246। देखिए इस आर्टिकल का नंबर क्या, 246 क्या लिखा हुआ है, subject matter of laws made by parliament and by the legislature of state. Means कुछ ऐसे सब्जेक्ट मैटर है जिसपे लॉ बनाने का पावर जो है, पावर वो दे रखा है सेंट्रल गवर्नमेंट को, एंड कुछ मैटर ऐसे है जिसका पावर दे रखा है स्टेट गवर्नमेंट को। एक बात बताओ, जैसे अपन महाराष्ट्र की बात करते हैं, महाराष्ट्र में पुलिस से रिलेटेड लॉ कौन बनाता है? हमारी महाराष्ट्र गवर्नमेंट बनाती है या सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है? महाराष्ट्र, क्योंकि police is subject matter of state. वैसे ही मुझे एक बात बताओ, अपनी जो मिलिट्री है तो मिलिट्री से रिलेटेड लॉ कौन बनाती है? Central government. कौन लॉ बनाती है? Central government. तो यहां पे जो आर्टिकल नंबर 246 है ना, उसमें इन्होंने वहां पे कुछ लिस्ट दे रखी है, and basically there are three list. एक को बोला जाता है यूनियन लिस्ट, एक को बोला जाता है स्टेट लिस्ट, एंड तीसरे को क्या बोला जाता है? Concurrent list. यूनियन लिस्ट में कुछ ऐसे पावर, यूनियन लिस्ट में कुछ ऐसे मैटर दे रखे हैं जिसपे लॉ बनाने का पावर सिर्फ अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट को है, आज की डेट में मोदी सरकार को है। दूसरा, स्टेट लिस्ट में कुछ ऐसे मैटर दे रखे हैं जिसपे लॉ बनाने का पावर किसके पास है? स्टेट गवर्नमेंट के पास है। एंड कॉन्करेंट लिस्ट में कुछ ऐसे मैटर दे रखे होते हैं जिसपे लॉ बनाने का पावर दोनों के पास है। किसके पास है? दोनों के पास। अब अपन एक काम करते हैं, सर आप बोल रहे हो आर्टिकल नंबर 246, तो चलिए मैं एक काम करता हूं, अगर उस आर्टिकल पे जाना पड़े कि उस आर्टिकल में क्या दे रखा है, आर्टिकल नंबर 246 में ऐसा क्या दे रखा है करके, ठीक है, तो चलिए अपन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पे ही है और ये रहा तुम्हारे सामने तुम्हारा आर्टिकल नंबर 246, और देखते हैं कि आर्टिकल नंबर 246 में ऐसा क्या दे रखा है इन्होंने। तो देखिए बेटा, ये रहा तुम्हारा आर्टिकल नंबर 246 करके, और ये रहा कॉन्स्टिट्यूशन अपने साथ में, लाइव कॉन्स्टिट्यूशन है यही वाला। अब देखिए ये आर्टिकल नंबर 246, भाई साहब 243 बहुत लंबा आर्टिकल है क्या? हाँ, तो आर्टिकल नंबर और ये रहा, ये रहा 246। हाँ देखिए क्या दे रखा है, Subject matter of laws made by parliament and the legislature of states, means ऐसे मैटर्स दे रखे हैं जिसपे लॉ बनाने का पावर पार्लियामेंट के पास है। पार्लियामेंट मतलब central government and legislature of states मतलब स्टेट्स गवर्नमेंट के पास। अब इन्होंने वो लिस्ट यहां नहीं दे रखी, उसके लिए अलग से शेड्यूल बना रखे है। और आर्टिकल 246 जो है उसमें जाके एक सेवेंथ शेड्यूल है, क्योंकि आप देखो पहले लाइन में क्या लिखा हुआ है, notwithstanding anything contain in clause number 2 and 3। ये नॉट विद स्टैंडिंग क्लॉज क्या है सर, समझेंगे। Parliament has the exclusive power to make the laws with respect to any of the matter enumerated in the list 1 of the seventh schedule. अब आप बोलोगे कि सर हमको टॉपिक तो दे रखा था, बट टॉपिक के बाद में आप ये समझिए ये एक एनेक्चर है, सेवन शेड्यूल। तो जैसे भी जितने भी आर्टिकल है उस आर्टिकल में कुछ मान लो ऐसी लिस्ट डालनी है तो वही आर्टिकल में ना डालते हुए उन्होंने शेड्यूल्स में डाल रखी है। और ये सेवन शेड्यूल जो है वो तुमको बताएगा कि कौन से मैटर पे लॉ कौन बना सकता है। तो चलिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जब खोल के बैठे हैं तो अपन चलते हैं तुम्हारे सेवन शेड्यूल पे और देखते हैं सेवन शेड्यूल में कौन से मैटर दे रखे हैं, यूनियन लिस्ट कौन सी है, स्टेट लिस्ट कौन सी है, एंड तुम्हारी जो कॉन्करेंट लिस्ट है वो कौन सी है, वो मैं आपको बता दूं। तो ये तुम्हारा फिफ्थ शेड्यूल हो गया, तुम्हारा पांचवा शेड्यूल, उसके बाद ये तुम्हारा आ गया सिक्स्थ शेड्यूल, ये सिक्स्थ ही चल रहा है, ये आ गया तुम्हारा सेवेंथ शेड्यूल। देखिए गाइस आप बोर्ड पे ध्यान दीजिए, सेवेंथ शेड्यूल और सेवेंथ शेड्यूल है ये आर्टिकल नंबर 246 का। लिस्ट 1 है यूनियन लिस्ट, और ये जितने भी मैटर है, ये जितने भी मैटर है जिस पे लॉ बनाने का पावर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। एक डिफेंस ऑफ इंडिया, जैसे डिफेंस पे लॉ बनाने का पावर अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। उसके बाद मिलिट्री फोर्सेस से रिलेटेड लॉ बनाने का पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। तो चलिए अपन जैसे जैसे इसमें आगे बढ़ते हैं तो पता चलता है कि कहीं इनकम टैक्स पे लॉ बनाने का पावर किसके पास है, तो इसकी सीधी आ जाती है तुम्हारी एंट्री नंबर 82 करके। देखिए यहां पे एंट्री नंबर 82 क्या बोलती है, ध्यान दीजिए बोर्ड पे और देखिए एंट्री नंबर 82 को आप रीड करिए, क्या लिखा हुआ है, taxes on income other than agriculture income. तो जो भी आप इनकम कमाते हो उस इनकम पे टैक्स लेने का से रिलेटेड लॉ बनाने का पावर कौन सी गवर्नमेंट के पास है, बोलो कौन सी गवर्नमेंट के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इनकम टैक्स कौन सी गवर्नमेंट लेती है, बोलो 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 कौन सी, सेंट्रल गवर्नमेंट। और ये कहां पावर दे रखा है, constitution of India, article number कौन सा, 246। 246 की आपका शेड्यूल कौन सा, 7। 7 शेड्यूल का एंट्री नंबर कौन सा, 82। और 82 हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर देती है। सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो इनकम टैक्स ले सकती है, किस पे, on all the income other than.
एक बात बताओ, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता, आपको पता है ये चीज? आजकल एक पता है वो पोस्ट चल रही थी कि एग्रीकल्चर इनकम में 10 करोड़ कमाओ तो भी टैक्स नहीं भरना, बट बेचारा सैलरी एम्प्लॉय 10 लाख कमाए तो भी टैक्स भरना पड़ता है। बीसीसीआई कितना भी कमाए तो भी टैक्स नहीं भरती। ऐसा एक पोस्ट था ना Instagram पे, आपने देखा होगा, ठीक है, वेरी गुड, मैं भी देखता हूं आपकी तरह Instagram. तो चलो मुझे एक बात बताओ, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता, आपको क्या लगता है क्या एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगाने का पावर कॉन्स्टिट्यूशन में है ही नहीं, या कोई एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स ले सकता है? कौन ले सकता है? स्टेट गवर्नमेंट के पास है पावर? कहां दे रखा है? कॉन्स्टिट्यूशन में। कैसे बोलते कहां दे रखा है? बोलो कॉन्स्टिट्यूशन देख लो कहां दे रखा है। क्या हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा दे रखा है कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लग सकता है? हाँ, हाँ या ना? Right answer is agriculture income पे टैक्स लेने का पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को तो नहीं है, क्योंकि यहां क्या दे रखा है, taxes on the income other than agriculture. Agriculture income पे सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स नहीं ले सकती। स्टेट गवर्नमेंट को यह पावर दे रखा है या नहीं? अपन एक काम करते हैं, स्टेट लिस्ट पे चलते हैं, और जैसे ही तुम्हारी यूनियन लिस्ट कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आ गई स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट कौन-कौन से लॉ बना सकती है, जैसे पब्लिक ऑर्डर है, पुलिस है, ये सब किसके अब कवर, अंडर कवर होती है? स्टेट में। अब इसमें अगर आप जाते हैं तो इसमें एक एंट्री होती है, that is the entry number, इसमें एक एंट्री है that is the entry number 46 करके। अब एक बात समझना, एंट्री नंबर 46 आप रीड करके बताएंगे, अरे यार इसको पता नहीं क्या हो रहा है, हाँ एंट्री नंबर 46, एंट्री नंबर 46 आप रीड करके बताएंगे, देखिए क्या लिखा हुआ है, एग्रीकल्चर इनकम। तो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेने का राइट किसके पास है? तो ऑल इनकम पे टैक्स लेने का राइट किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेने का राइट किसके पास है? स्टेट गवर्नमेंट के पास। तो मुझे बताओ, स्टेट गवर्नमेंट, बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स आज कोई लेता ही नहीं, एग्रीकल्चर इनकम इज एग्जेम्प्ट। मुझे बताओ एग्रीकल्चर इनकम को एग्जेम्प्ट क्यों किया हुआ रहेगा? क्यों एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है? बोला टैक्स नहीं लेंगे, चलो किसके लिए? वोट बैंक के लिए। वाओ, बोले वोट बैंक के लिए, बोले वोट, वोट मिलेंगे किसानों से ही मिलते हैं, अब उनसे भी टैक्स ले लेंगे तो तुमको वोट कौन देगा? चलो, और it is a risky business, business तो है ही नहीं, एग्रीकल्चर है। हाँ sorry, in agriculture there is a risk, so बोला रहने दो।
अच्छा, और कोई एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स क्यों नहीं लगता? हाँ, to promote agriculture, to promote agriculture. और कोई? हाँ, टू प्रोटेक्ट, हाँ, इन्होंने बोला फार्मर को, यस सर आप बताइए। It is the primary sector and primary sector is depend on the secondary sector, secondary sector depend on the primary sector. So that's why government not charging tax on the agriculture income. ये तो यार लिखने जैसा आंसर हो गया क्या, जब कुछ नहीं आता है तो कुछ भी लिख लो करके, ठीक है। क्या agriculture is primary sector, 70% population of India depends on agriculture. Agriculture, everyone do agriculture. If you don't have work you can do the agriculture. I also did the agriculture. When I like have some holiday from school, I used to visit my agriculture. नहीं नहीं, मतलब आपकी बात एकदम सही थी, मतलब प्रमोट करने के लिए, वोट बैंक के लिए नो टैक्स नेसेसरी। बोलता है कोई जरूरत नहीं है किसानों से, बेचारों गरीबों से टैक्स लोगे क्या, सरकार गिर जाएगी करके, ठीक है, गवर्नमेंट गिरने से रोकने के लिए <laughs> agriculture is core of our country. या सो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता। उसके पीछे के दो तीन रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन ये है कि जिस टाइम पे जो लॉ बने, कानून बने, पहले से एग्रीकल्चर इनकम, एग्रीकल्चर को इंडिया में प्रमोट करना चाहते थे एंड हम ये चाहते थे कि लोग ज्यादा से ज्यादा एग्रीकल्चर करें, एग्रीकल्चर एक्टिविटी करें and Indian 70% population depends on the agriculture farming and all. तो बोला कि ये जो इनकम कमाएंगे वो टैक्स फ्री है, टैक्स नहीं लगेगा। गवर्नमेंट प्रमोट करना चाहती है, that is the one reason. आज से 3-4 साल पहले हर साल हमारी गवर्नमेंट एक कमेटी बनाती है और वो कमेटी टैक्सेशन को लेकर रिकमेंडेशन देती है। और अभी 3 साल पहले एक कमेटी बनाई थी, उसने ये रिकमेंडेशन दिया था कि एग्रीकल्चर पे टैक्स लगाना चाहिए। उन्होंने ये रिकमेंडेशन दिया कि एग्रीकल्चर पे टैक्स लगाना चाहिए, बट आज भी हमारी गवर्नमेंट एग्रीकल्चर को टैक्स के प्रीव्यू में नहीं ला रही है, इस बार भी नहीं लाया। अगर एग्रीकल्चर पे आज टैक्स लगा दे तो पहली चीज तो गवर्नमेंट गिर जाएगी, सीधी सी बात है करके, ठीक है, इतने प्रोटेस्ट होंगे। दूसरी चीज, हमारी गवर्नमेंट आज की डेट में सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसे भी डिपेंड है नीतीश कुमार और वो उन पे करके, ठीक है, आंध्र प्रदेश और बिहार पे डिपेंडेंट है। तो अगर मान लो ऐसा कुछ हुआ तो गवर्नमेंट गिर जाएगी। दूसरी चीज, कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि एग्रीकल्चर पे टैक्स नहीं लेते क्योंकि बहुत सारे पॉलिटिशियन की इनकम ही एग्रीकल्चर है।
आप देखोगे बड़े बड़े महाराष्ट्र के पॉलिटिशियन करके, ठीक है, शरद पवार साहब वगैरह जो है, अजीत पवार साहब, उनकी भी एग्रीकल्चर से बहुत इनकम है। तो बहुत इनकम है एग्रीकल्चर से, करोड़ों रुपए की इनकम है एग्रीकल्चर से, और उस पर कोई टैक्स लगता ही नहीं। तो बहुत सारे पॉलिटिशियन की इनकम ही एग्रीकल्चर से है और उस वजह से है उस पर टैक्स नहीं लगता। अब आप मुझे पूछोगे कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए, व्हाट यू रिकमेंड? आप बताओ, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना? चलो, कितने लोग, कितने प्रतिशत भारतीय ये बोलते हैं कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए? क्यों नहीं लगना चाहिए? लगना चाहिए, हाँ टैक्स लगना चाहिए। हाथ ऊपर करो एक बार वापस अच्छे से। Very good. सो 25% भारतीय बोलते हैं कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए। कितने लोग बोलते हैं कि नहीं नहीं सर, एग्रीकल्चर इनकम पे क्यों ही टैक्स लगना चाहिए? Raise your hand. बाकी लोगों के हाथ में मेहंदी लगी हुई है, भैया हाथ का कोई अच्छा यूज भी है, हाथ ऊपर किया करो करके, ठीक है भाई। हाथ जब बोला है हाथ ऊपर करो, आपको आंसर करना। कुछ लोग ऐसे बैठे हैं, भाई फीस भी हम दे, आंसर भी हम दे, हाथ भी हम ऊपर करे, तो तुझे रखा किस लिए है? हाँ चलो एक बार वापस, कितने लोग बोलते हैं एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगना चाहिए? नहीं लगना चाहिए। वेरी गुड। 40% पीपल से एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगना चाहिए, 15% 20% पीपल से लगना चाहिए। बाकी लोग बोलते हैं देखो सर जो करना है वो कर लो, हमको चाहिए 60 मार्क्स, कैसे भी दिला दो, लगाए नहीं लगाए कुछ भी करे कोई मतलब नहीं, ठीक है, हमको पहले इनकम तो हो। चलो सो क्यों नहीं लगना चाहिए वाला, एनी स्ट्रॉन्ग रीजन क्यों नहीं लगना चाहिए? हाँ हाँ बोलो बोलो बोलो, थोड़ा जोर से। उनकी इनकम ही नहीं होगी तो हम टैक्स दे देंगे भी नहीं, इनकम, इनकम होगी तो टैक्स लेंगे। हाँ तो भाई ना सीधी सी बात है ना, इनकम हुई तो टैक्स दो, नहीं हुई तो मत दो। चलिए और कोई, और कोई एग्रीकल्चर इनकम पे क्यों टैक्स नहीं लगना चाहिए? यस, इनकम फिक्स नहीं रहती तो देयर मे बी पॉसिबिलिटी कि एक साल मान लो अच्छा रहा तो आप टैक्स तो भर दोगे, बट अगले साल लॉस हुआ तो फिर, हाँ 10 लाख का प्रॉफिट हुआ पिछले साल, बारिश हो गई तो खराब हो गया, क्रॉप है वो खराब हो गई, हाँ तो नुकसान हो गया। Okay, that is one valid reason कि किसान की आय जो है वो क्या होता है, मेनी टाइम एक साल प्रॉफिट हो गया। हमारे राजस्थान में भी ऐसा ही होता है कि जिस टाइम पे बारिश सही हुई उस टाइम पे तो प्रॉफिट हो जाता है, लेकिन जिस टाइम पे बारिश नहीं हुई या बारिश ज्यादा हो गई, भाई साहब जितनी क्रॉप थी सब खत्म हो जाएगी, तो आपने जितना इन्वेस्टमेंट किया होगा वही खत्म हो जाएगा। तो बोला इनकी इनकम की सर्टेनिटी नहीं है, तो इसके लिए एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगना चाहिए, ऐसा एक वर्ग का कहना है। अब आप मुझे बोलोगे एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए? मेरा मानना यह है कि लगना चाहिए, बट सर्टेन एक बड़ी एग्जेम्पशन दे देनी चाहिए। एक बड़ी एग्जेम्पशन ऐसे दे देनी चाहिए कि चलिए एक काम करिए, आपकी इनकम पूरे साल की एग्रीकल्चर से 50 लाख रुपए तक है तो एग्जेम्प्ट है, उस पर कोई टैक्स मत लगाओ। बट अगर एग्रीकल्चर की इनकम आपकी 50 लाख रुपए से ज्यादा है तो तो यार टैक्स लगना चाहिए ना। क्योंकि देखो हम ये नहीं चाहते कि हमारे महाराष्ट्र में, विदर्भ में जो गरीब किसान है या राजस्थान में, एमपी में कहीं गरीब किसान है, उससे टैक्स लेना, जो बेचारा 2 4 5 लाख कमाता है, 10 लाख कमाता है, मत लो उससे टैक्स। आप एक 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 लिमिट क्रिएट कर दो ना कि चलो 50 लाख रुपए की त, जब तक तुम्हारी इनकम होती है उस पर टैक्स नहीं लेंगे, 50 लाख से इनकम ज्यादा होती है उस पर तो टैक्स भरना चाहिए। क्योंकि अगर आप अदर हैंड देखते हो तो एक सैलरी एम्प्लॉय बेचारा साल का 8 लाख 9 लाख रुपीस कमाता है तो भी वो टैक्स भरता है। एंड मान लो कोई एग्रीकल्चर जो बंदा है जो एग्रीकल्चर कर रहा है, या आजकल तो कंपनियां भी एग्रीकल्चर करने लग गई है, बहुत सारी कंपनियां बना दी है, कंपनियां फार्मिंग कर रही है, और आजकल ऐसी टेक्नोलॉजी को यूज करके फार्मिंग में करोड़ों रुपए लोग कमा रहे हैं करके, ठीक है। So when you are earning that much amount from the agriculture then you should pay the taxes, आपको टैक्स पे करना चाहिए। अब आपको पता है नर्सरी से जो इनकम होती है ना वो भी एग्रीकल्चर है। अब बहुत सारी कंपनियों ने नर्सरी चालू कर रखी है और वो नर्सरी में पेड़ पौधे बेचते हैं करके, ठीक है, और पेड़ पौधे वगैरह बेचते हैं, उससे जो इनकम होती है वो भी एग्रीकल्चर है, पूरी एग्जेम्प्ट है। तो मेरा मानना, मेरा पर्सनल व्यू है कि यहां पे कुछ ना कुछ लिमिट को हटाना, लिमिट डालनी चाहिए और उस लिमिट के ऊपर वाले पे टैक्स लेना चाहिए, बट सर्टेन लिमिट तक एग्रीकल्चर इनकम हुई तो उस पर टैक्स नहीं लगना चाहिए। अब एक और चीज समझना, एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है ना, उसकी वजह से मार्केट में बहुत सारे लोग हैं वो प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग नहीं बोल सकते, चोरी करते हैं और अपना ब्लैक का पैसे को व्हाइट कर देते हैं। कैसे ब्लैक एंड व्हाइट करते हैं मैं आपको बताऊं। जैसे मैं मेरी बात करता हूं, मेरा नाम नहीं, मैं नहीं करता, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, ठीक है, मैं गरीब आदमी को कहां, मान लो मेरा नाम मिस्टर बीबी करके, ठीक है। तो कुछ लोग कैसे करते हैं बताओ, जैसे मान लो ये मेरे पास में खेत है, मेरे नाम पे एक एग्रीकल्चर लैंड ले रखी है, एग्रीकल्चर लैंड है वो मेरे नाम पे मैंने ले रखी है, और ये एग्रीकल्चर लैंड है राजस्थान में, राजस्थान में मेरे पास एग्रीकल्चर लैंड है। अब एक बात समझना, और एग्रीकल्चर लैंड मेरे नाम पे राजस्थान में मैंने ले रखी है। अब मैं क्या करता हूं, मेरे पास में मान लो 20 लाख रुपीस का कैश पड़ा है, ब्लैक का पैसा। कैश का मतलब ब्लैक का पैसा, ब्लैक पैसा समझते हो ना, ब्लैक मनी किसको बोलते हैं? काला धन। तो क्या काले कलर का होता है? ब्लैक मनी मतलब टेबल के नीचे वाला। अब इसको कैसे इंटरप्रेट करें? अब एक बात बताओ, तो अगर, हाँ बोलो, ब्लैक मनी अनडिस्क्लोज इनकम, ओ भाई साहब जिस पे टैक्स ही नहीं भरा है, ब्लैक मनी करके, ठीक है। अनअकाउंटेड इनकम, अनअकाउंटेड इनकम, जैसे मान लो तुम बच्चों से कैश में फीस ले ली, तो कैश में फीस ले ली तो उस पर टैक्स नहीं भरा, तो वो कौन सा इनकम बन गया? ब्लैक मनी। कौन सा हो गया? ब्लैक मनी, काला पैसा करके, ठीक है, काला पैसा। पहले वो बाबा रामदेव जी हुआ करते थे, पता है अभी भी है कि नहीं, वो जो बोलते थे ब्लैक मनी लाएंगे वगैरह, आपको पता है? पहले जब 2014 से पहले वो हमेशा रोज आके बोलते थे ब्लैक मनी, बाहर इतना पैसा पड़ा है, इंडिया में लाओ, हर बंदे को 15-15 लाख रुपया मिलेगा, वो बोलते थे ना। और आजकल वो बोलते हैं इस बिस्कुट में मैदा नहीं है, ठीक है, मतलब आदमी कहां से कहां चेंज हो गया करके, ठीक है। वो भी बिस्किट नहीं बोलता, बिस्कुट बोलता है करके, ठीक है, कि इस बिस्कुट में, पतंजलि बिस्कुट में मैदा नहीं है। तो मैं बताऊं, ब्लैक मनी है मेरे पास 20 लाख रुपया कैश पड़ा है। अब मुझे इस पैसे को व्हाइट बनाना है, तो एक तो तरीका यह हो सकता है कि व्हाइट बनाने के लिए मुझे टैक्स भरना पड़ेगा। मैं क्या करता हूं पता है, हर साल मेरे पास एग्रीकल्चर लैंड पड़ी है, बट राजस्थान में बारिश ही नहीं आती, तो कुछ एग्रीकल्चर एक्टिविटी होती ही नहीं, ऐसे ही लैंड मेरे नाम पे पड़ी है। मैं क्या करता हूं, मैं जाके वहां पे जो एपीएमसी मंडी होती है, एपीएमसी समझते हो, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट मार्केट कमिटी, जहां पे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का सेल परचेज होता है, मैं वहां जाता हूं और वहां पे जो डीलर होते हैं उनको बोलता हूं कि सर देखो, आप मुझे एक बिल दे दो कि मैंने आपको एग्रीकल्चर प्रोड्यूस 20 लाख का बेचा है, आप मुझे सिर्फ एक बिल दे दो कि मैंने आपको एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है 20 लाख का। तो बोला ठीक है, वो तो दे देते हैं बिल। अब इसने क्या किया, मुझे बिल दिया और मैंने इसको कैश दे दिया, मैंने इस बंदे को, एपीएमसी के एजेंट को कैश दे दिया, एंड एपीएमसी वाला मुझे बैंक में 20 लाख रुपया दे देता है। ये बंदा बैंक में मुझे 20 लाख रुपया दे देता है, मैं उसको 20 लाख का कैश दे दूंगा, वो मुझे बैंक में 20 लाख दे देगा और साथ में एक बिल दे देगा कि मैंने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस उसको बेचा है।
अब एक बात समझना, आप बोलोगे सर ये एपीएमसी वाले ऐसा करते होंगे, आंसर इज यस, ये लोग करते हैं। जितने भी ट्रेडर डीलर वगैरह है, आप जो चाहोगे जैसे कर लेंगे, थोड़ा पैसा लेंगे और क्या हो गया, एक परसेंट लेंगे, आधा परसेंट लेंगे और आपको ये करके दे देंगे। आपके बैंक में बीस लाख आ गया। अब देखो मेरे बैंक में बीस लाख रुपया बैंक में व्हाइट का पैसा आया और मैंने बीस लाख रुपया इसको कैश दे दिया, और मैं क्या करूंगा, ये ट्वेंटी लाख को एग्रीकल्चर इनकम बता दूंगा। मैं बोलूंगा कि ये ट्वेंटी लाख है, ये मेरी एग्रीकल्चर इनकम है और एग्रीकल्चर इनकम पे कोई भी टैक्स भरना ही नहीं है। एग्रीकल्चर इनकम है उस पर कोई भी टैक्स नहीं भरना। और मैं क्या करूंगा, मैं मेरा जब इनकम टैक्स रिटर्न भरूंगा, इनकम टैक्स रिटर्न मतलब इनकम टैक्स में जो रिटर्न फाइल करते हैं, रिटर्न का मतलब यहां गोलमाल रिटर्न से नहीं है। रिटर्न किसको बोलते हैं? अरे रे रे ये क्या हुआ, मैंने ना ये जाना। रिटर्न किसको बोलते हैं? गोलमाल रिटर्न। ऐसा आपने सुना नहीं क्या आपके पेरेंट्स ने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल किया कि नहीं? आईटीआर बोलते हैं जिसको, पता है आईटीआर, इनकम टैक्स रिटर्न पता है क्या होता है? इनकम टैक्स रिटर्न मतलब बड़ा सिंपल, सॉरी मतलब आप बोल रहे थे, बहुत अच्छा बोल रहे थे, बोलो। इनकम शो करने का तरीका, यस वेरी गुड। तो आपकी जो इनकम होती है ना, वो इनकम कितनी है क्या है उसका जो हिसाब किताब देते हैं, हिंदी में अपन बोल सकते हैं विवरणिका, कि इनकम की विवरणिका। विवरणिका समझते हो? हाँ हिंदी समझते हो ना? समझता है हिंदी? इनकम टैक्स को हिंदी में क्या बोलते हैं? आयकर। क्या बोलते हैं? आयकर करके, ठीक है। हाँ, आयकर इज इनकम टैक्स। हाँ, तो जो विवरणिका है उसमें जितनी भी डिटेल फिल करके इनकम टैक्स वालों को हर साल ऑनलाइन फाइल करना पड़ता है, उसको बोलते हैं इनकम टैक्स रिटर्न। तो मैं मेरे इनकम टैक्स रिटर्न में क्या बताऊंगा पता है कि मेरे पास तो एग्रीकल्चर लैंड है, ये वाली राजस्थान वाली, और इस एग्रीकल्चर लैंड से मेरे को एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हुआ था और वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मैंने बेच दिया, तो वो बेचने से मुझे ये ट्वेंटी लाख का एग्रीकल्चर इनकम हुआ है। अब ये ट्वेंटी लाख का अगर इनकम टैक्स वाले मुझे पकड़ भी लेंगे, बोलेंगे बताओ बताओ कहां से ये ट्वेंटी लाख हुआ, मैं तो बिल लेके बता दूंगा, ये बिल था मेरे पास में कि देखो मैंने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस गेहूं हुआ था, चावल हुआ था, जो भी हुआ था, इस पे लिखा होगा बिल पे, ये मैंने बेच दिया और देखो इससे मेरे को एग्रीकल्चर इनकम हुई। लोग ऐसे चीटिंग करते हैं मार्केट में, तुमको नहीं करनी है करके, ठीक है। मैं जब भी ये चीजें बताता हूं मतलब आपको नहीं करनी है, ऐसा नहीं कि घर पे जाके अपने पापा को बोल दो पापा देखो एक तरीका है, मेरे को आज बीवी सर ने बताया है क्या आपके नाम पे एग्रीकल्चर लैंड तो है ही है, ये अपने यहाँ पे जो दलाल है, एजेंट जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस खरीदता है, उससे एक बिल ला लो ना, उसको कैश दे दो, बैंक में ले लो, बोलना एग्रीकल्चर इनकम है करके, ठीक है, और व्हाइट का पैसा हो जाएगा पापा, बैंक में पैसा आ जाएगा, घर में कैश रोज लॉक लगा के जाना पड़ता है, ध्यान रखना पड़ता है कम हुआ, और कैश अपने आप में नहीं बढ़ता, पता है आपको, घर पे पड़े पड़े। अगर व्हाइट का पैसा है तो उसको इन्वेस्ट भी कर सकते हो, उसकी वैल्यू बढ़ भी सकती है। कैश का यूटिलाइज है क्या? कैश दो जगह ही खपता है, कहां पे कैश का यूज कहां कहां है? या तो प्रॉपर्टी खरीदने में, दूसरा गोल्ड खरीदने में। या तो प्रॉपर्टी खरीदने में, गोल्ड खरीदने में, तीसरा कैश का कोई यूज नहीं है। तो आपके घर पे ज्यादा कैश है तो आप उसको व्हाइट में कन्वर्ट नहीं करना चाहिए, टैक्स भर के व्हाइट में कन्वर्ट करना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो ऐसे लोग करते थे। एक बात बताऊं, लोग ऐसा करते थे ना, एक केस आया जिसमें पंद्रह करोड़ रुपए की इनकम बताई, कितनी? पंद्रह करोड़ रुपए की इनकम बताई, बोला एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है, और एग्रीकल्चर और उसके नाम पे एग्रीकल्चर लैंड थी। इनकम टैक्स वालों ने बुला लिया उसको, बोला आजा भाई आजा, तूने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा, हाँ, तो बोला कौन सा बेचा है बता, उसने बिल बताया क्या देखिए इतना मैंने चावल बेचा, इतना मैंने ये बेचा, इतना मेरे यहाँ खेत में ये उगा था। उन्होंने पूछा कि तू बता तूने खेत में कौन सी डेट से लेके कौन सी डेट तक ये क्रॉप है वो लगाई थी, भाई क्रॉप का कल्टीवेशन कब किया था, कब से लेके कब तक तेरी क्रॉप थी बता हमको करके, ठीक है। उसने डेट भी बता दी कि बोला इस मंथ से लेके और इस मंथ तक मैंने वो फसल उगाई थी, वो काटी और उसके बाद बेच दी, ये इनकम हुई है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सैटेलाइट से फोटो मंगवाई उस खेत की, उस डेट की जो डेट उसने बोली थी, उस डेट की, उस खेत की सैटेलाइट से फोटो मंगाई और पता चला कि उन दिनों में वहां पे कुछ भी नहीं हुआ था। There is no agriculture activity at all. And फिर उसको पकड़ के एंड भाई साहब उसको जो है ये गलत तरीके से जो कर रहा था, इस चीटिंग को पकड़ा गया। आज की डेट में ऐसा होता है तो अगर आप बोलोगे अपने घर वालों को जाके तो साथ में ये भी बोलना कि पापा देखो है ना, अपने खेत की सैटेलाइट से फोटो भी मंगा सकते हैं और पता करेंगे कि सच में वहां एग्रीकल्चर एक्टिविटी हुई थी या नहीं हुई थी। तो बेटा ऐसी चीजें नहीं करनी है। आप गूगल पे जाके आज सर्च करना कि income tax department took the help of satellite photo to check the agriculture income और नॉट. ये चेक करने के लिए ऐसा क्या ऐसा मैं आगे जाके आपको बताऊंगा कि रूरल एग्रीकल्चर लैंड जो होती है, एग्रीकल्चर लैंड आपकी, वो बेच देते हो, उस पर टैक्स नहीं लगता। एक बंदे ने क्या किया, लैंड जो थी उस पर बिल्डिंग बना दी, कॉम्प्लेक्स बना दिया और कॉम्प्लेक्स बेचा, और उसने बताया क्या कि मैंने तो लैंड बेची है। फिर वापस इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सैटेलाइट की फोटो मंगाई कि जिस दिन उसने वो बेचा है उस दिन वहां पे कॉम्प्लेक्स बना हुआ था या लैंड बनी हुई थी। तो पता चला वो तो पहले से कॉम्प्लेक्स बना हुआ था और उसको पकड़ के वापस से टैक्स लिया। तो डिपार्टमेंट आजकल बहुत होशियार हो चुका है। डिपार्टमेंट जब भी बोलूं मतलब कौन सा डिपार्टमेंट?
इनकम टैक्स। ऐसा नहीं कि पुलिस डिपार्टमेंट, म्युनिसिपैलिटी डिपार्टमेंट, नहीं। जब भी मैं डिपार्टमेंट वर्ड यूज करता हूं इसका मतलब कौन सा वाला? Income tax department. You got my point और नॉट? अरे बोले यस और नो। तो चलिए मुझे एक बात बताइए, गवर्नमेंट है उसको अगर इंडिया को रन करना है, डेवलप करना है, दो चीजों की जरूरत पड़ती है। सबसे पहले क्या और दूसरा क्या? एक बात बताओ, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में पावर दे रखा है और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में पावर दे रखा है इनकम टैक्स लेने का, लेकिन ये पावर किसके पास है? तो देखो, tax on income, on income other than, other than agriculture income, means आपका इनकम पे टैक्स लेने का power other than agriculture income, ये कौन सी लिस्ट में दे रखा है? ये कौन सी लिस्ट में दे रखी है? यूनियन लिस्ट में दे रखा है, यूनियन लिस्ट में दे रखा है। और इस पे टैक्स लेने का पावर कौन सी गवर्नमेंट को दे रखा है? Central government. और एंट्री नंबर कौन सी है? Entry number 82 of seventh schedule, seventh schedule of article 246 of constitution of India. तो इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 246 है, उसका सेवन शेड्यूल है और सेवन शेड्यूल का एंट्री नंबर 82 है, वो पावर देता है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सेंट्रल गवर्नमेंट इनकम पे टैक्स ले सकती है अदर देन एग्रीकल्चर इनकम। ओ भाई साहब गुड मॉर्निंग। ऐसे जो भी है मुंह खोले ना ऐसा, हाँ, तो बाजू वाला पेन डाल देना, ठीक है। मतलब पेन खोल के आगे से ऐसे नुकली वाली होती है ना, वो सीधा मुंह के अंदर, कुछ भी होगा आप खुद रेस्पॉन्सिबल होगे, बट आप है ना एक बार डाल देना करके, ठीक है। अगर हॉस्पिटल तक जाना है मैं साथ आ जाऊंगा जरूर, बट आसपास में कोई भी ऐसा मुंह खोले ना अभी थोड़ी देर में, हाँ, एक तो तुम्हारा है ना रात का शेड्यूल बिगड़ा हुआ है, क्योंकि रात को तुम बिगड़े हुए बात करते हो किसी से, ठीक है, और वो बातें तुम्हारी तीन तीन बजे तक चलती रहती है, और फिर 3 बजे आप सोओगे तो फिर उठ के वापस क्लास आना है, तो कल से आज ये पहला दिन है, तो ऐसा लग रहा होगा बोला कहाँ आ गए यार, कितना अच्छा था फाउंडेशन, <laughs> ठीक है, कहाँ आ गए हैं। तो आज पहला दिन है तो ऐसा फील होगा, बट धीरे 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 आपकी आदत बन जाएगी और आप रात को जल्दी सोने लग जाओगे करके, ठीक है। तो रात को जल्दी सो जाने का, हाँ, और नींद नहीं आती है तो भी थोड़ी देर सोने का, अपने आप आएगी। मतलब होता है ना बहुत सारे लोगों के पास नखरे होते हैं कि हम तो 11 बजे सोते हैं तो नींद आती ही नहीं है, फिर मोबाइल देखने लग जाते हैं, फिर वो मोबाइल 1 बज जाता है, फिर वापस सोने का ट्राई करते हैं, फिर वापस उसका ख्याल आता है, वापस नींद नहीं आती है। मैं बताऊं, उसको भूल जाओ करके, ठीक है, वो किसी और की हो गई है, ठीक है, हाँ, तुम अल्टीमेटली वही गाना गाओगे, तू प्यार है किसी और का, तुझे चाहता कोई और है करके, ठीक है।
चलिए, तो तुम्हारे लिए मैं बताऊं, तुम्हारे लिए अभी तुम्हारा प्यार है वो सिर्फ एंड सिर्फ पढ़ाई है, ओनली पढ़ाई। सीए इंटरमीडिएट इज योर प्यार करके, ठीक है। बाकी इसके अलावा किसी और से प्यार करना ही नहीं है। हाँ, एक बार क्या हुआ पता तुमको, अभी सात आठ महीने पहले इंटरमीडिएट, मैं तुमको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इंटरमीडिएट वाले बच्चों के साथ ये बहुत होता है। छोटी एज होती है, तुम्हारी एज इतनी मैच्योर है नहीं, तुमको पता नहीं तुम्हारे लिए अच्छी चीज क्या है बुरी चीज क्या है, फ्लो के साथ चले जाते हो। किसी मान लो महिला मित्र से बात हो गई तो उसके साथ वो बातें किए जा रहे हो, कितना टाइम वेस्ट हो रहा है तुमको पता ही नहीं है। कभी कभी तीन दिन वेस्ट कर लिए, चार दिन वेस्ट कर लिए, टाइम पास कर रहे हो, उसके डाउट सॉल्व कर रहे हो करके, ठीक है। यहाँ देखोगे आप, दिखेगा अभी थोड़े दिन बाद सीढ़ियों पे आप देखोगे, यहाँ हर जब जगह एक लड़का एक लड़की को पढ़ा रहा होगा करके, ठीक है। और अगले टाइम में वो लड़की पास हो जाएगी, वो लड़का दूसरी को पढ़ा रहा होगा करके, ठीक है। तो यहाँ की स्टोरिया है, ठीक है। आप देखना यहाँ लड़के, तो आप कोई खाना खिला रहा होगा ऐसे चम्मच से, तो आप देखोगे अभी अभी आप पहले दिन आए हो, अभी रुको पंद्रह बीस दिन, थाम्बो थोड़ा करके, ठीक है, सब्र करो, सब देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे। तो एक बच्ची का मेरे पास कॉल आया, इंटरमीडिएट की बच्ची, छह सात महीने पहले उसका एग्जाम के डेढ़ महीने पहले उसका कॉल आया और वो बोलती है कि सर मेरा एक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है और बड़ा टॉक्सिक हो गया है, तो मैं पढ़ाई नहीं कर पा रही हूं। पहली चीज तो कौन सा रिलेशनशिप है? लॉन्ग डिस्टेंस, यू अंडरस्टैंड ना, अपन बोलते हैं लॉन्ग डिस्टेंस में चारों खुश रहते हैं, वो वाला, ठीक है। तो बट उनके उसमें दो ही रहेंगे वो। अब हुआ क्या, बोलती है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, बड़ा टॉक्सिक हो गया है, तो सर मेरी पढ़ाई नहीं हो रही है। तो मैंने उसको पूछा कि बेटा तुम्हारा एक डेढ़ महीने बाद एग्जाम है, तुम्हारे लिए पढ़ना जरूरी है, तुम इंटरमीडिएट की बच्ची हो, तुम इंटरमीडिएट क्लियर करोगी तो सीए में एंट्री होगी, आगे तब बढ़ोगी जब सीए इंटरमीडिएट क्लियर होगा, यही क्लियर नहीं होगा तो सीए में एंट्री नहीं है, वैसी वाली बात है। मैंने उसको बहुत समझाया। फिर वो बोलती है सर क्या होता है ना, मैंने कहा मत करो उससे बात, तुम बात ही मत करो। वो बोलती है सर बात मैं नहीं करती हूँ, बट फिर दो तीन दिन बाद मन करने लग जाता है। मैंने कहा नंबर डिलीट कर लो, तो बोले वो तो याद हो गया है। भाई अब उसका तो कोई इलाज नहीं, एक दिन में तो भूल नहीं सकते, ठीक है, वो तो फाउंडेशन भूल गए पढ़ के, बट यहां थोड़ी भूल सकते हैं। तो बोले नंबर याद हो गया। तो मैंने उसको बोला बेटा देखो पढ़ाई करनी पड़ती है। तो बोलती है सर देखो मैं ना ट्राई करती हूँ, मैं बात नहीं करती, फिर दो तीन चार दिन बाद याद आने लग जाती है, हम वापस बात करते हैं, बात करते हैं तो अच्छी पढ़ाई होती है, दो दिन, दो दिन अच्छी पढ़ाई होती है, बात करने के बाद दो दिन अच्छी पढ़ाई होती है, फिर वापस से हमारे बीच झगड़ा चालू हो जाता है। और झगड़ा चालू होता है सर, जब वो झगड़ा छह सात दिन चलता रहता है, फिर बहुत झगड़ा हो जाता है, फिर एक दूसरे को ब्लॉक कर देते हैं, बट सर वापस जब से ही ब्लॉक किया उसके बाद पांच दिन पढ़ाई नहीं होती है। मतलब पूरा जो सर्कल था वो पंद्रह दिन का था उसका, ठीक है, मतलब बाबू सोना से लेके एंड तू चला जा मेरी लाइफ से तक, ठीक है। बट दैट 15 डेज सर्कल, मैंने उसको बोला, मैंने कहा तू बेटा छोटी बच्ची है, तेरे को है ना ये सब चीजें नहीं करनी है, लाइफ में बहुत टाइम मिलेगा ये सब करने के लिए, अब तू सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दे दे। और मैंने कहा चुपचाप आज तेरा जो मोबाइल है ना वो अपनी मम्मी को स्विच ऑफ करके दे दे, मोबाइल को स्विच ऑफ कर अपनी मम्मी को दे दे। मैंने कहा जो होगा ये देखा जाएगा। वो बोलती है कि सर मैं सोच रही हूँ मोबाइल मम्मी को तो मैं दे दूं, बट फिर मुझे लगता है कि सर उसको मेरी जरूरत पड़ी तो वो मुझे कॉल कैसे करेगा। मतलब उसको तेरी जरूरत पड़ेगी तो वो तुझे कनेक्ट कैसे करेगा। मैंने कहा तेरी जरूरत तेरे घर वालों को नहीं है, उसको कहां तेरी जरूरत पड़ेगी। तो गाइस मैं बता दूं, ये छोटी सी आपकी एज है, नन्ही मुन्नी वाली, इस एज में ये सब चीजें काफी ध्यान रखनी है, इससे दूर रहना है। अच्छे दोस्त होने जरूर चाहिए, ठीक है, आपके साथ अच्छे दोस्त होने चाहिए, अच्छे पढ़ने वाले दोस्त होने चाहिए जो आपको हमेशा मोटिवेट करे, कि टारगेट रखेंगे कि आज मैं रिवाइज करके आता हूं, कल तू भी रिवाइज करके आ, कल अपन एक दूसरे को क्वेश्चन पूछते हैं, देखते हैं कौन ज्यादा जवाब देता है। ऐसे दोस्त होने चाहिए, ऐसे फ्रेंड होने चाहिए जो आपको साथ में लेके मोटिवेट करे और बोले अगर टेस्ट देंगे ना देखते किसके नंबर ज्यादा आते हैं। वैसे दोस्त होने चाहिए। ये ऐसे टाइम पास वाले जो है टॉक्सिक वाले दोस्त नहीं होने चाहिए, ध्यान रखना। और ऐसे कोई टॉक्सिक नेगेटिव लोग भी साथ में है, भगा दो उनको, उनको दोस्त रखना ही नहीं है साथ में। अब एक बात बताओ, मैंने बोला एग्रीकल्चर इनकम पे, एक बात बताओ, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स कौन लेती है? एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेने का पावर स्टेट लिस्ट में दे रखा है, स्टेट लिस्ट में दे रखा है। और उसकी एंट्री नंबर कौन सी थी? Entry number 46 of the state list of seven schedule of article seven schedule of article 246 है, वहां से टैक्स लेती है। अब एक बात बताओ, गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से आएगा? पैसा चाहिए, क्या चाहिए? पैसा। बोलो क्या चाहिए? पैसा, पैसा, पैसा चाहिए, मनी चाहिए, मनी। अब ये पैसा कहां से लाए? एक बात बताऊं, हमारी जो गवर्नमेंट है ना, वो गवर्नमेंट बिल्कुल तुम्हारे जैसी है। तुम बड़े बालों वाले, क्या नाम है तुम्हारा? जुल्फे, आयुष। तो जुल्फे क्यों बढ़ा रखी है ऐसे, मतलब अरे हाँ ये बेचारा कल बाल कटवा के आ जाएगा। <laughs> नहीं नहीं, बाल नहीं कटवाना, कैसी बात कर रहे हो करके, ठीक है, ऐसे भी कटने वाला तो है ही है, बट मैं बताऊं <laughs> बाल नहीं कटवाना। आयुष, आयुष, अपन बात कर रहे हैं आयुष की, इधर देखो, ऑल पीपल पे अटेंशन। तो हम, ये मेरी बात सुनो, एक और चीज बता दो, हम क्लास में है ना बहुत सारे एग्जाम्पल लेंगे, उसमें मैं आपके भी एग्जाम्पल लूंगा, मैं मेरे भी एग्जाम्पल लूंगा, मैं मेरे बहुत बुरे बुरे एग्जाम्पल लूंगा, ठीक है, कि मैं विधवा हो गया, सिंदूर मिट गया, हाथ की चूड़ियां फूट गई, मेरे चार बीवियां है, आठ पंद्रह बच्चे हैं, मैं ऐसे कुछ भी एग्जाम्पल लूंगा, ठीक है। तो मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं कि तुम्हारे भी मैं ऐसे एग्जाम्पल कुछ भी ले लूं, ठीक है। सीरियसली नहीं लेना, उन एग्जाम्पल में जो पढ़ाया जाता है कंटेंट को सीरियसली लेना है, बट एग्जाम्पल जो है ना वो सिर्फ इमेजिनरी घटनाओं पे आधारित होंगे, उसका आपका या मेरे किसी के वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है। किसी के वास्तविक जीवन से लेना देना है तो वो मात्र एक संयोग हो सकता है, कोइंसिडेंस हो सकता है, उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। बट आयुष के केस में ट्रूथ है। देखो अब एक बात समझना, एक बंदा है जिसका नाम है आयुष, ये हमारा आयुष, आयुष प्यारा बच्चा है, आयुष लग भी रहा है, आयुष, आयुष को थोड़ा दाढ़ी भी है, हो, हो। ठीक। आयुष की स्पेलिंग सही है कि A Y U S H, right, Ayush. अब एक बात समझना, आयुष है, हुआ क्या कि आयुष की मान लो एक महिला मित्र है, क्या है, महिला मित्र, आर्टिकलशिप में बनी थी, आर्टिकलशिप करने के, मैंने बोला है ना आर्टिकलशिप में हो सकता है ऐसा, ठीक है, इंटरमीडिएट में नहीं। हाँ, आर्टिकलशिप सीए इंस्टीट्यूट, CA INTER के बाद आर्टिकलशिप कर रहा था किसी सीए फर्म में, वहां पे कोई महिला मित्र बन गई आयुष की। अब उस महिला मित्र का बर्थडे है, क्या है, बर्थडे। अपन लोग बर्थडे बोलेंगे, क्या बोलेंगे, बर्थडे, बर्थडे, क्या बोलेंगे, बर्थडे। ऐसे सोफिस्टिकेटेड वे में birthday, but it's a birthday, क्या बोलेंगे, बर्थडे। अब उसका बर्थडे है तो आयुष ने सोचा कि लाइक हम सबकी भाभी जी का बर्थडे है, तो आयुष उसको सरप्राइज देना चाहता है। आजकल आपको पता है ना बहुत सारे सरप्राइज होते हैं, जो निब्बा निब्बी आप जैसे हो तो आपको पता रहेगा कि आजकल बर्थडे में सुबह कोई अलग गिफ्ट देते हो, फिर आफ्टरनून में एक और गिफ्ट, फिर इवनिंग में एक और गिफ्ट। हमको तो हमारा खुद का बर्थडे याद नहीं रहता था, बट आजकल क्या है, न्यू जनरेशन जेनजी वाले जो लोग हैं उनको ये सब चीजें पता रहेगी। तो आयुष जो है, आयुष की महिला मित्र है, उसका बर्थडे है। अब ये बर्थडे की प्लानिंग कर रहा है, सीए स्टूडेंट है, सीए फाइनल में है, इंटरमीडिएट क्लियर हो गया, आर्टिकलशिप कर रहा है, प्लानिंग कर रहा है कि उसके बर्थडे को कैसे सेलिब्रेट किया जाए, कैसे इन दोनों का रिलेशनशिप है वो चल सकता है, डेवलप हो सकता है। जैसे गवर्नमेंट को रेस्पॉन्सिबिलिटी दिया था इंडिया को रन करना है, डेवलप करना है, तो अब इसके पास रेस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि इसके रिलेशन को रन करना है, डेवलप करना है। अब एक बात बताओ, आयुष सबसे पहले सोचा कि भाई उस दिन करेंगे क्या बर्थडे के दिन।
तो पता चला कि अपन लोनावाला घूमने जाएंगे, लोनावाला घूमने जाएंगे, वहां इमेजिका जाएंगे, वहां पे उसके लिए केक काटेंगे करके, ठीक है, कुछ गिफ्ट भी देंगे, सरप्राइज वगैरह। तो जब ये प्लानिंग की होगी तो प्लानिंग के साथ साथ में इसने एक और चीज की प्लानिंग की होगी कि पैसा कितना लगेगा। बजट तो बनाया होगा ना कि भाई रिलेशन को डेवलप करना है तो कितना पैसा लगेगा। तो पता चला कि इसको पैसे की जरूरत है और पैसे में इसको पता लगा कि दस हजार रुपए की जरूरत है। Ten thousand is a budgeted cost to run and develop their relationship. मुझे एक बात बताओ, दस हजार रुपए कहां से ये इंतजाम करेगा, कहां से लाएगा? सबसे पहले, सबसे पहले किसी ने बोला कि सर ये आर्टिकलशिप कर रहा है तो सबसे पहले ये अपने स्टाइपेंड से लाएगा। भाई अपने स्टाइपेंड मतलब ये खुद का जो इसका बिजनेस है या प्रोफेशन, मतलब कुल मिला के जो ये स्टाइपेंड है वो देखेगा स्टाइपेंड से कितना मिल जाएगा। तो पता चला कि इसका five thousand rupees per month का स्टाइपेंड है, अगले महीने का स्टाइपेंड आने वाला है तो पांच हजार रुपया तो उसको स्टाइपेंड से मिल जाएगा। आर्टिकलशिप से उसको पांच हजार रुपया फाइव थाउजेंड मिल गया। लेकिन मुझे एक बात बताओ, उसके बाद पांच हजार मिल गया, टेन थाउजेंड रुपीज में से फाइव थाउजेंड मिल गया, फाइव थाउजेंड और चाहिए, कहां से लाएगा बाकी वाला? सेविंग। तुम गरीबों के पास सेविंग होती है? तुम उधार मांग के तो चाय पीते हो, उधार मांग के कल से पोहे खाओगे यहाँ पे और बोलोगे हमारी सेविंग। मुझे पता है तुम्हारी सेविंग कितनी है। मुझे बताओ क्या, कहां से पांच हजार? सेकंड कहां से लाएगा? सीधा दोस्त पे जाएगा या पहले घर वालों से गरीबी कुछ मांगेगा? सेकंड ये बोला दोस्त, दोस्त बहुत सारी चीजें पूछेगा भी, ठीक है, तो ध्यान रखना है कि आयुष को करना क्या है। तो एक बात समझना, सबसे पहले ये बिजनेस प्रोफेशन किया, उसके बाद दूसरा जो जाएगा ये अपने पेरेंट्स के पास जाएगा और अपनी मम्मा को जाके बोलेगा, अपने पापा से तो अपन लड़के बात नहीं कर सकते करके, ठीक है, क्योंकि अपन मम्मी से ज्यादा क्लोज होते हैं, लड़के नॉर्मली मम्मी से ज्यादा क्लोज होते हैं, लड़कियां पापा से ज्यादा क्लोज होती है। अब मम्मी से पैसे मांगने हैं तो मम्मी से पैसे कैसे मांगे? हमारी मम्मा बड़ी भोली होती है, उसको पैसे मांगने की जरूरत नहीं, खाना खाना छोड़ दो एक दिन, ठीक है, ये खाना ठीक नहीं है, मैं ये नहीं खाऊंगा, ये नहीं खाऊंगा, तो मम्मी को समझ जाता है कि भाई इसको कुछ चाहिए। तो बोले क्या हुआ, क्या चाहिए, कितने पैसे चाहिए? तो इसने बोला मम्मी मेरे फ्रेंड का बर्थडे है तो उसको हम ट्रीट दे रहे हैं, तो इसके लिए पैसे चाहिए। तो मम्मी ने बोला बर्थडे उसका है तो ट्रीट वो देगा ना? बोला नहीं, हमारे केस, केस में थोड़ा रिवर्स है, तो ट्रीट हमको देनी पड़ रही है।
तो मम्मा ने पूछा कितने पैसे चाहिए। अब अगर ये बोल दे कि पांच हजार चाहिए तो मम्मा को हार्ट अटैक आ सकता है, ठीक है, अपनी मम्मा है तो सबकी एक जैसी। तो मम्मी को बोला कि मम्मी है ना तीन हजार रुपए चाहिए। तो मम्मी ने बोला देख तीन हजार वगैरह नहीं मिलेंगे, चुपचाप दो हजार रुपया ले जा करके, ठीक है। तो मम्मी ने दो हजार रुपया दिया पेरेंट्स ने। अब तीसरा उसके बाद कहां से पैसे लाएगा? अब वो जाएगा अपने फ्रेंड्स के पास में और अपने फ्रेंड्स को बोलेगा, अपना जो खास दोस्त रहेगा, कि देख तू चाहता है ना कि मेरा कुछ हो, और अगर तू मेरा भला चाहता है तो तीन हजार दे दे, अगले महीने के स्टाइपेंड से दे दूंगा ना, ब्याज दे दूंगा, साथ में एक मिसल पाव भी खिला लूंगा, बट प्लीज तीन हजार दे दे। अब ये तीन हजार रुपए जो है वो फ्रेंड ने दिए और ऐसे करके इसने पैसे जुटाए। हमारी गवर्नमेंट जो है ना वो सेम आयुष जैसी ही है। आयुष में और हमारी गवर्नमेंट में कोई फर्क नहीं है। हमारी गवर्नमेंट को जब पैसे चाहिए होते हैं तो मैं बताऊं हमारी गवर्नमेंट पैसे कहां से लाती है? सबसे पहले हमारी गवर्नमेंट खुद के बिजनेसेस करती है। आपको पता है गवर्नमेंट के बिजनेसेस होते हैं? बिजनेसेस कौन कौन से? एग्जाम्पल के लिए किसी ने बोला रेलवे, रेलवे, किसी ने बोला कि सर जितने भी ये बीपीसीएल आईओसीएल के पेट्रोल पंप है ये भी तो गवर्नमेंट की कंपनी है। तो जो भी आपका बीपीसीएल है, उसके बाद में आपने ओएनजीसी करके नाम सुना होगा, उसके बाद में आपने बहुत सारे नाम सुने होंगे, जैसे भेल करके एक नाम है करके, ठीक है, आपने एक और नाम सुना होगा करके, ठीक है, दैट इज द आपकी एक एलआईसी है, ये सब गवर्नमेंट की है। तो गवर्नमेंट सबसे पहले जो पैसा है ना वो यहां से कमाती है। गवर्नमेंट को जितना आपने बोला है कि इंडिया को चलाना है, इंडिया को डेवलप करना है, तो गवर्नमेंट सबसे पहले पैसे है ना वो अपने बिजनेसेस से कमाती है। बिजनेसेस में जैसे रेलवे है, बीपीसीएल है, ओएनजीसी है, भेल है, एलआईसी है, वहां से पैसे कमाती है। एंड गाइस गवर्नमेंट की जितनी नीड है उतना पैसा अगर यहां से नहीं मिलता तो गवर्नमेंट पैसा मांगती है अपने पेरेंट्स से। गवर्नमेंट पैसा मांगती है पेरेंट्स से। और मैं बता दूं गवर्नमेंट के पेरेंट्स कौन है? आप लोगों। आप ही ने तो गवर्नमेंट को जन्म दिया है। गवर्नमेंट को किसने बनाया? आप ही ने बनाया, वोट दे के आए थे करके, ठीक है, क्या आई हैव वोटेड, आप भी कर लो वोट, तो सबने वोट किया था। तो पेरेंट्स मतलब आप लोग, इंडिया के जो लोग हैं, जो इंडिया के लोग हैं उनसे ये पैसे मांगते हैं और ये पैसे लेते हैं in the form of the taxes.
आपसे जो पैसे लेंगे वो टैक्सेस के फॉर्म में लेंगे, और गवर्नमेंट की नीड तब भी खत्म नहीं होती। तो उसके बाद में गवर्नमेंट क्या करती है, लोन लेती है अपने दोस्त से। लोन आपने सुना होगा, जैसे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से लोन ले लिया, आपने सुना होगा वर्ल्ड बैंक से लोन ले लिया, यूएसए ने इतना लोन दे दिया, तो वहां से गवर्नमेंट पैसे जुटाती है। तो गवर्नमेंट को पैसे कहां से मिलेंगे? पहले गवर्नमेंट के खुद के बिजनेसेस है, दूसरा गवर्नमेंट अपने पेरेंट्स से मींस आप लोगों से टैक्सेस के फॉर्म में लेती है, और तीसरा उसके बाद में गवर्नमेंट क्या लेती है, लोन। बोलो क्या लेती है, लोन। अब एक बात बताओ, टैक्सेस जो गवर्नमेंट लेती है इंडिया में, मैं बता दूं आपके जो टैक्सेस है वो दो तरह के टैक्सेस होते हैं। अब यहां से अपना डिस्कशन चालू हो रहा है। टैक्सेस दो तरह के होते हैं, एक तुम्हारा होता है DIRECT TAX, बोलो कौन सा टैक्स, DIRECT TAX, और एक तुम्हारा होता है, क्या नॉलेज है आपको यार, वेरी गुड यार, आपको तो नोबेल मिलना चाहिए, इनडायरेक्ट टैक्स। एक DIRECT TAX, एक इनडायरेक्ट टैक्स। DIRECT TAX का एग्जांपल आपके लिए इनकम टैक्स, बोलो कौन सा, income tax. And indirect tax का एग्जांपल आपके लिए जैसे जीएसटी है, कस्टम है, वो इनडायरेक्ट टैक्स। अब एक बात समझना, DIRECT TAX और इनडायरेक्ट टैक्स में क्या फर्क है, किसको बोलते हैं DIRECT TAX, किसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। देखो direct tax means, direct tax means जिसका टैक्स होता है ना उसी से ले लेते हैं, that is called direct tax. मतलब मेरा टैक्स है, मेरा इनकम टैक्स है, वो कौन देगा, मैं खुद ही दूंगा। मेरे पास आएंगे बोलेंगे इनकम टैक्स दो, मैं इनकम टैक्स दे दूंगा। डायरेक्ट मेरे से लिया, डायरेक्ट मेरा और गवर्नमेंट के बीच डायरेक्ट कनेक्शन है, डायरेक्ट मेरे से टैक्स ले लेते हैं, दैट इज DIRECT TAX. एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है कि गवर्नमेंट इनडायरेक्टली कलेक्ट करती है। जैसे एग्जांपल के लिए आप लोगों ने मान लो अपना टैक्स का क्लास खरीदा और टैक्स की क्लास खरीदने के लिए 8000 का पेमेंट किया, तो आपने 8000 का पेमेंट किया, लेकिन उस 8000 में जीएसटी भी है, और कितना जीएसटी है पता है आपको, 18%। तो 8000 में 18%, 8000 का 18% नहीं, 8000 तो इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है। तो देखो 8000 divide by 118 multiply by 18, it's comes to the 1220 का जीएसटी है उसमें। तो मैंने क्या किया, जैसे मान लो किसी स्टूडेंट ने, ये जो स्टूडेंट है उस स्टूडेंट ने बीबी सर को पेमेंट किया, वो बीबी सर को पेमेंट मान लो 8000 का किया, बट ये 8000 का जो फीस है आपका, इस फीस में 8000 में 1220 रुपीस का जीएसटी है, ये जीएसटी भी बच्चे ने दिया है। लेकिन बच्चे ने डायरेक्टली ये जीएसटी गवर्नमेंट को नहीं दिया, इसने मुझे दिया और मैंने ले जाके ये वाला जीएसटी है वो गवर्नमेंट को पे कर दिया 1220, that is called your indirect taxes. तो देखो DIRECT TAX क्या होता है, जिसका टैक्स है उसी से गवर्नमेंट ले लेती है, जिसका टैक्स है उसी से डायरेक्टली उसी से लेती है, that is called DIRECT TAX. Indirect TAX क्या होता है, गवर्नमेंट कलेक्ट किसी एक पर्सन से कर रही है लेकिन उसका अल्टीमेट बर्डन है वो शिफ्ट हो जाता है कंज्यूमर पे, जो कंज्यूमर है उस पे अल्टीमेट बर्डन शिफ्ट हो जाता है, that is called indirect taxes. जैसे आप जीएसटी है, अपन जैसे मान लो कोई चिप्स खाते हैं तो चिप्स के पैकेट 10 रुपए का है, उसमें जीएसटी भी है, तो आपने 10 रुपए दुकानदार को दिए, दुकानदार ने वो 10 रुपए है मान लो मैन्युफैक्चरर को दिए, और मैन्युफैक्चरर ने उसमें जो जीएसटी है वो गवर्नमेंट को जमा करा दिया, बट अल्टीमेट बर्डन है वो लास्ट वाले कंज्यूमर पे गया, that is called indirect taxes. एक बात बताओ, गवर्नमेंट के लिए कौन सा टैक्स कलेक्ट करना इजी होता होगा? इजी मतलब गवर्नमेंट ऐसे बैठी है, हाँ, आ जाएगा, इजी मतलब गवर्नमेंट को ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना। इनडायरेक्ट या डायरेक्ट? हाँ, गवर्नमेंट के लिए कौन सा टैक्स कलेक्ट करना इजी होता होगा, इनडायरेक्ट या डायरेक्ट? चलो कितने लोग बोलते हैं गवर्नमेंट के लिए DIRECT TAX कलेक्ट करना ज्यादा इजी है, कितने लोग बोलते हैं indirect tax? Very good, indirect tax बहुत सारे बोल रहे हैं, क्यों ऐसा क्यों? इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्ट करना इजी है ऐसा बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, बट मेरा क्वेश्चन है ऐसा क्यों? हम्म, हाँ हाँ, गवर्नमेंट को पर्सन टू पर्सन जाने की जरूरत नहीं, मतलब तुम्हारे पास नहीं आएगा, 1280 रुपया दे दो। हाँ हाँ, वेरी गुड। और कोई? The tax is collected from the manufacturer and manufacturer are very less in the number. That's why it's very easy to collect by the government. Okay, any other? बिना, बिना टैक्स भरे वो It can not be avoided, मतलब आप अगर मान लो चिप्स खाओगे तो टैक्स भर ही रहे हो, मतलब ऐसा। हाँ देखो, अगर मैं बोलूं इजी की बात, तो जो ज्यादा दिल पे नहीं दुखता है वो है इनडायरेक्ट टैक्स, क्योंकि पता ही नहीं होता। यहां आने के बाद, यहां मतलब जैसे ही आपको एडमिशन के लिए लोगों ने पकड़ के ले गए होंगे करके, ठीक है, और जब मान लो क्लास में आपको एडमिशन के लिए बोला तो मान लो DT का आपने फीस भरा, आप यही पूछते हो DT का फीस कितना है, वो आपको बताते टाइम जरूर बताते हैं कि इंक्लूडिंग जीएसटी और एक्सक्लूड, आप बोलते हो पूरा बताओ लगेगा कितना, ठीक है। तो मान लो DT का फीस आपने 8000 भरा, तो वो 8000 में जीएसटी भी है, लेकिन आप हमेशा ये बोलते रहोगे बीबी सर से क्लास ली थी 8000 में। आपको ये बोलना चाहिए कि 1220 रुपए मोदी जी को भी दिया था करके, ठीक है। बट भैया इसमें क्या होता है, लोगों को पता ही नहीं चलता वो टैक्स भर रहे हैं इनडायरेक्ट टैक्स में, तो गवर्नमेंट के लिए इजी होता है। आपने हंड्रेड रुपीज का रिचार्ज कराया, तो जब आप रिचार्ज कराने गए तो रिचार्ज कराते टाइम आपने सौ रुपए दे दी, आपको पता ही नहीं कि आपने टैक्स भरा है उसमें। बाहर जाके पांच रुपए वाला बालाजी का नमकीन का आपने पैकेट खाया और पूरा खाने के बाद मजा आया, बोला पांच रुपए में बहुत मजा आया। अब उसमें टैक्स भी था बट आपको पता ही नहीं है। तो इसके लिए इनडायरेक्ट टैक्स है वो कलेक्ट करना गवर्नमेंट के लिए थोड़ा इजी है as compare to DT. DT है ना, यहां दिल में दर्द होता है। क्या होता है? दर्द। दर्द होता है जोरदार वाला, क्योंकि इनकम टैक्स मैं आपको सिखाऊंगा, आप अगर ज्यादा पैसा कमा रहे हो, मीन्स जो पांच करोड़ से भी ज्यादा साल का कमा रहा है, तो सौ रुपए में से आपको कितना टैक्स भरना पड़ता है पता है? फोर्टी थ्री रुपीज। सौ रुपए अगर आप कमाओ, अगर आप पांच करोड़ से ज्यादा कमा रहे हो, तो सौ रुपए में से if you earn the hundred rupees, forty three rupees tax है वो आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। इतना इनकम टैक्स है। और सोचो अपने पास से सौ रुपए कमाए बड़ी मेहनत करके, पसीना करके, ठीक है, और अगर शाम को गवर्नमेंट बोले फोर्टी थ्री हमको दो, कितना दर्द होता है, दुख होता है ना। तो यहां सीधा दुखता है। और मैं बताऊं, आपने एक अश्नीर ग्रोवर का एक डायलॉग सुना होगा, वो बोलता है कि गवर्नमेंट इतना टैक्स लेती है कि आप देखोगे ना कि अगर मान लो आप जॉब करते हो कहीं and if you are earning very good amount, तो आप बारह महीने जब काम कर रहे हो ना, तो बारह महीने में से पांच महीने तो आप गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे हो। मतलब आप सोचो पांच महीने का आपका सैलरी है वो गवर्नमेंट एज इट इज ले जाती है, और बाकी सेवन मंथ का सैलरी है वो आपको मिलता है यूज करने के लिए। गवर्नमेंट बहुत टैक्सेस लेती है। आपने सुना होगा इस बार एक क्वेश्चन भी निर्मला सीतारमण जी को पूछा था किसी ने कि यार इतना टैक्स लेते हो कि जब सौ रुपए मान लो कमाए, उस पर भी हमने फोर्टी थ्री रुपीज पहले टैक्स दे दिया, फिर आपके पास में बचा कितना, 57 रुपीज। अब 57 को खर्च करो तो हर जगह टैक्स है, क्योंकि खर्च करोगे तो जीएसटी है। आप जीएसटी है खर्च करो, जहां जहां खर्च करोगे वहां जीएसटी है, तो भैया कितना टैक्स भरोगे? अल्टीमेटली कभी-कभी मुझे ये लगता है गवर्नमेंट को ये बोलना चाहिए कि टैक्स है वो हमको दे दो, बाकी वाला आप ले लो करके, ठीक है। तो वो शायद हो सकता है कभी-कभी मोर बेनिफिशियल हो, because that much taxes in India, India में टैक्सेस बहुत है। मुझे एक बात बताओ, जब DT आईडीटी की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट को ज्यादा रेवेन्यू किससे होता होगा, DIRECT TAX से या इनडायरेक्ट टैक्सेस से? हम्म, ज्यादा रेवेन्यू किससे होता होगा, DIRECT TAX या इनडायरेक्ट टैक्स? कितने लोग बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स से, कितने लोग बोलते हैं DIRECT TAX से? कुछ लोग बोलते हैं सर देखो हम हाथ नहीं उठाएंगे सर, हम हमसे ना हो पाए सर, ये मत बोला करो सर। DIRECT TAX या इनडायरेक्ट टैक्स, चलिए चेक करते हैं इस बार गवर्नमेंट ने क्या दिया है, क्या बोला है, कैसे बोला है और किससे उनको टैक्स से ज्यादा मिलता है, किससे कम मिलता है। राइट आंसर इज, पहले ऐसा होता था कि इनडायरेक्ट टैक्सेस से गवर्नमेंट को ज्यादा रेवेन्यू था, ये पहले होता था। लेकिन अभी गाइस मैं आपको बात बताऊं ना, अभी जो है वो गवर्नमेंट को ज्यादा पैसा है वो DIRECT TAXES से मिलना चालू हो गया है। जैसे आप देखोगे डीमोनेटाइजेशन के बाद में बहुत सारे लोगों ने रिटर्न फाइल करना चालू किया। आप अपने पेरेंट्स या अपने रिलेटिव में देखोगे बहुत सारे लोगों ने पहले इनकम टैक्स भरा ही नहीं था, बट अब लोग है वो इनकम टैक्स भरने लग गए और धीरे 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 गवर्नमेंट के पास में टैक्सेस ज्यादा आने लगा है as compare to indirect taxes है। वो मैं बताऊं अभी जो है वो गवर्नमेंट को DIRECT TAXES है, वो DIRECT TAXES से पैसा ज्यादा मिलता है। चलिए सर कितना DIRECT TAXES से मिलता है, कितना इनडायरेक्ट टैक्सेस से मिलता है, तो चलिए ये वाला जो चार्ट है आप अपनी बोर्ड पे देखिए एक बार, देखिए क्या लिखा हुआ है। गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से आता है? मीन्स जो एक रुपया है उस रुपए में सबसे ज्यादा जो है वो तो हम लेते हैं दोस्तों से loan, borrowing and other liability. Means हम इतना लोन लेंगे, 27% का लोन लेंगे। आयुष जो लास्ट में जो लोन ले रहा था ना अपने दोस्त से, वो 27%, गवर्नमेंट 27% हर साल लोन ले रही है। दूसरा सबसे बड़ी गवर्नमेंट की जो आय है या इनकम है वो है इनकम टैक्स से। इनकम टैक्स 19% है। गवर्नमेंट का जितना रेवेन्यू है उसमें 19% है वो इनकम टैक्स से है। एंड मैं बता दूं इनकम टैक्स से 19% ही नहीं है, नीचे जो ये कॉर्पोरेशन टैक्स लिखा हुआ है ना 17%, ये भी इनकम टैक्स ही है।
जो कंपनियां टैक्स भरती है वो कॉर्पोरेशन टैक्स में आता है। जैसे मान लो इंडिविजुअल मैं एज अ BHANWAR BORANA मैं टैक्स भरूंगा वो इनकम टैक्स में जाएगा, लेकिन मेरी जो कंपनी है BB virtuals private limited, Reliance industries limited, ये सब लोग जो टैक्स भरते हैं, अदानी लिमिटेड, ये सब टैक्स भरते हैं, वो तुम्हारे कॉर्पोरेशन टैक्स में जाता है। तो आप समझोगे DIRECT TAX से रेवेन्यू कितना ज्यादा है। 19% तो इनकम टैक्स का हो गया, कॉर्पोरेशन टैक्स का 17% हो गया, तो कितना हो गया टोटल? 36% पैसा है वो हमारी गवर्नमेंट को इनकम टैक्स से मिलता है। अब बोलोगे जीएसटी से कितना मिलता है, तो देखो जीएसटी एंड अदर टैक्सेस से कितना मिलता है, 18%। एक्साइज ड्यूटी जो है, यूनियन एक्साइज ड्यूटी कुछ कुछ प्रोडक्ट पे अभी भी लगता है, उस पे 5% मिलता है। कस्टम से पैसा उधर जो है वो 4% मिलता है। पहले कभी ऐसा हुआ करता था कि जब इनकम टैक्स से पैसा है वो सिर्फ 10-11% ही मिलता था, but now guys income tax से 19% मिलता है। तो अब आज की डेट में अगर आपको बोले कोई कि गवर्नमेंट को ज्यादा रेवेन्यू किससे है, इनकम टैक्स से है, और कॉर्पोरेशन टैक्स को तो अगर कंपनी वाला इनकम टैक्स मिला लो तो, तो 36% मतलब बहुत ज्यादा रेवेन्यू है as compare to the indirect taxes. और ये पैसा जाता कहां पे अपना पता है आपको? देखिए कहां जाता है ये पैसा। गवर्नमेंट के पास जो पैसा आता है उसमें से सबसे ज्यादा पैसा कहां जा रहा है? इंटरेस्ट पेमेंट में। 19% जो है वो 19% पैसा जो है वो आपके इंटरेस्ट पेमेंट में चला जाता है। बाकी वाला जो सेंटर की जो स्कीम रहती है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, उसमें चला जाता है। जैसे मान लो मनरेगा एंड ऑल, उसमें चला जाता है, सब्सिडी देने में जाता है, डिफेंस में 8% जाता है। उसके बाद स्टेट को शेयर देना पड़ता है, जो इनके पास जाता है पैसा जीएसटी या इनकम टैक्स का जो आएगा उसमें से कुछ पैसा स्टेट्स को देना पड़ता है, तो स्टेट्स को 21% देना पड़ेगा। Finance commission and other transfer है वो 9% है, centrally sponsored scheme and all, तो उसमें ऐसे ऐसे ये पैसा है वो यूज होता है। सो गाइस हम बात कर रहे थे direct tax and indirect taxes की। Indirect taxes and direct tax, तो मैंने आपको बोला गवर्नमेंट के लिए ज्यादा इजी कौन सा है कलेक्ट करना? इनडायरेक्ट टैक्स, क्योंकि दिल पे दर्द नहीं होता, पता ही नहीं चलता आप टैक्स भर रहे हो। इनडायरेक्ट टैक्स ज्यादा इजी, इजी है, बट DIRECT TAX में सीधा दिल पे दर्द होता है। क्या होता है? दिल पे दर्द। तो ये दर्द को कम करने के लिए, किसको कम करने के लिए, किसको? दर्द को कम करने के लिए हम इनकम टैक्स में एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है टीडीएस। आपने नाम सुना टीडीएस? क्या होता है? टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स क्या होता है, कोई बताएगा मुझे?
नहीं, इनकम टैक्स के पर्सपेक्टिव बात करेंगे हम। इनकम टैक्स में टीडीएस क्या होता है? आपने आपने भैया आपके पेरेंट्स कहीं जॉब करते होंगे तो आपको पता रहेगा क्या होता है टीडीएस सर। हाँ हाँ हाँ, मतलब टीडीएस का फुल फॉर्म क्या है? टैक्स, मतलब जो आपका सोर्स है ना, सोर्स जहां से इनकम आ रहा है, क्या आ रहा है इनकम, वहीं पे पहले थोड़ा टैक्स कट के और गवर्नमेंट को जमा हो जाएगा, that is called TDS. Example के लिए मान लो ये बैच में मैं आपको पढ़ाने के लिए पुणे आया, मैं विशाल सर के साथ में पढ़ा रहा हूं। विशाल सर मुझे जो पेमेंट करेंगे उसमें से टेन परसेंट पहले ही काट लेंगे। जैसे मान लो मेरा पेमेंट बना वन लाख, तो मुझे वन लाख पूरा पे नहीं करेंगे, मुझे सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड पे करेंगे एंड टेन थाउजेंड गवर्नमेंट को जमा करा देंगे पहले से ही। That concept is called TDS. और ये क्यों लाया पता है? क्योंकि दिल में दर्द होता था। आप सोचो आपके पास पूरा पैसा पहले आ जाए, पार्टी कर लोगे, मजा आ जाएगा, आप तो वड़ा पाव खा लोगे करके, ठीक है। टैक्स भरने का टाइम आएगा, आप टैक्स ही नहीं भरोगे। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि थोड़ा थोड़ा पेमेंट पहले ही गवर्नमेंट को टैक्स चला जाए, that concept is called TDS. And फिर लोगों को इतना दिल में ज्यादा दर्द भी ना हो, क्योंकि एक एग्जाम्पल समझते हैं, आप अपने से कनेक्ट कर पाओगे। आप सोचो मैंने आपको बोला आपको नोटबुक कल लेके आना है, बहुत प्यारी वाली नोटबुक है सेवेंटी रुपीज की। आज आपने अपनी मम्मा से जाके बोला कि मम्मा मुझे सेवेंटी रुपीज दे दो ना। मम्मा ने बोला कि बेटा सेवेंटी रुपीज छुट्टा नहीं है, तो एक काम कर, सौ रुपए का नोट है तू ले ले, तीस रुपए तू वापस दे देना। मम्मा ने बोला सौ रुपए का नोट है तू ले ले, तीस रुपए तू वापस कर देना, ऐसा मम्मी ने आपको बोला। आप सौ रुपए का नोट लेके निकले, आपने नोटबुक वगैरह खरीद ली सत्तर रुपए की। पांच सात दस दिन बाद मम्मी आपसे वो तीस रुपए वापस मांगती है। क्या हो सकता है? दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। एक तो आपके पास वो तीस रुपया है ही नहीं, मम्मी बोले कि तीस रुपया कौन सा तीस रुपया? वो बोले कि वो बोला था ना सत्तर रुपए चाहिए थे, सौ दिया था, तीस वापस देना बनता है ना, वो तो मैं खा गया वड़ा पाव, मैं वड़ा पाव खा गया, उससे तो मिसल पाव खा गया, मेरे पास एक रुपया भी नहीं है। या तो आपके पास है ही नहीं देने को, या फिर आपके पास तीस रुपए है, आप मम्मी को वो तीस रुपया दोगे, लेकिन तीस रुपए देते टाइम जो आपका रिएक्शन होगा ना भाई, आप तीस रुपए ऐसे उसके सामने पटकोगे, ले ये तीस रुपए तेरे, क्या मैं विजय माल्या हूं, मैं यहां से यूके भाग जाता तीस रुपए लेके तेरे दे ही देता ना, क्या जरूरी था मांगना मेरे से? मतलब इतना दुख होगा ना वो तीस रुपया देने में। मैं बताऊं, शायद मम्मा ने सौ रुपए की जगह पहले ही सेवेंटी दिए होते ना तो इतना दुख नहीं होता।
जितना 100 देके 30 मांगने में आपको दुख हो रहा है। तो वैसा ही होता था, इसीलिए टीडीएस लाया गया कि चलो कम से कम थोड़ा थोड़ा पहले से ही कटके और गवर्नमेंट को टैक्स चला जाए। That concept is called TDS. You got my point और not? Yes. Now we are going to take the break for 10 to 15 minutes. आप एक काम करिए, 10-12 मिनट का ब्रेक ले लीजिए, दस, 10 मिनट का लीजिए, आज मैं जल्दी भी छोड़ दूंगा थोड़ा। 10 मिनट का ब्रेक लीजिए और 10 मिनट के बाद वापस आइए और 10 मिनट के बाद अपन आगे कंटिन्यू करते हैं।